दोस्तों कोई भी चीज मुझे डीटेल में सीखनी और सिखानी बहुत पसंद है शायद आपको भी पसंद होगी तो ये वीडियो आपके लिए जिए दोस्तों मैं लेकर आए हूँ एक और ऐसा वीडियो जिसमें मैं डीटेल में explain करने आप इंटरनेट के बारे में हाँ ये व प्रोपेशनल सर्च भी बताने वाला हूँ तो आप लोगो मैंसे बहुत सारे लोग ये प्रोपेशनल सर्च यूज नहीं करते होंगी जिससे आपका टाइम से होता है प्रोपेशनल सर्च मतलब कैसे मैं आपको एक्जामपल के लिए बता देता हूँ कि अगर आपको गूगल को का इंट्रोडक्शन होगा गूगल क्रोम के अंदर की सेटिंग के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ जैसी कि गूगल में आपका पासवर्ड सेव है तो आप उसे कैसे डिलीट कर सकते या फिर गूगल में हम हिंदी टाइपिंग के लिए एक्सेंशन कैसे करते हैं एक्सेन इस्ले का करना है उसरいमू कैसे करना है गूगल और में चुब satisfy को refreshed बादेने वाला है तो एक लिएव डिएशन केgil вызपा सफット यह उतला नहीं जानती है तो यह वीडियो आपको देखना ठाल गा जिसमें मैं आपको Google Chrome Browser में आपका काम का स्पीड बढ़ाने के लिए Google Chrome Browser की important shortcut keys भी बताने वाला हूँ तो ये एक complete tutorial है जिसमें Google Chrome Browser का तो introduction हो गए होगा साथ में जिनको अभी तक Gmail यूज करना नहीं आता है मतलब Gmail पर account बनाना नहीं आता है email send करना नहीं आता है अपनी signature add करनी नहीं आती email में या फिर email को schedule करना नहीं आता है schedule याने की मुझे क्या करना एक email पेजना है एक person को लेकिन कल सुबा 8 बजे उसके inbox में जाना चाई हो लेकिन कल सुबा 8 बजे तो मैं उटने वाला नहीं हूँ ऐसा आपको लगता है, या कल सुबह 8 बजे आप कुछ और काम में बीजी रहने वाले हो, ऐसा आपको लगता है, तो आप अभी से उस email को schedule करके रख सकते हैं, जिससे क्या होगा, कि schedule करने के बाद वो email उस person के inbox में, कल सुबह 8 बजे उसे मिल जाएगा, तो ऐसा कैसे कर सकते है ऐसी धेर सारी email की tips and tricks भी इस वाले वीडियो में मैं include कर रहा हूँ, तो यह complete Google का एक package जोने वाला है, जहाँ पर बहुत सारी चीज़े आपको यहाँ पर एक साथ सीखने मिलने वाली है, और ऐसी कुछ website भी आपके साथ share करूँगा, जहाँ पर आपको कुछ free content डाउनलोड क यह मैं बताने वाला हूँ, उन website के बारे में भी information देने वाला हूँ, तो कुछ useful website भी मैं यहाँ पर share करने वाला हूँ, तो चली अगर आप interested हो, कि गुगल के बारे में बहुत कुछ जानकरी हमें लीनी है, डीटेल जानकरी हमें लीनी है, तो यह वीडियो देखिए, और ए बेसिक से शुरू की है, तो अगर आपको लगता है कि यार मुझे तो बेसिक आता है, मैं टाइम ने वेश्ट करना चाता हूँ, तो आप description में जाईए, जो चीज आपको नहीं आती है, वो आप वहाँ पे देख सकते है, description में टाइम स्टाइम दिया है, जो चीज नहीं आती उसके उपर click किजिए और directly वो particular portion पे आप वीडियो में जम करोगे और वो part आप देख लो, right, आपका time मैं waste नहीं करना चाहता हूँ, right, और अगर आपको पहले से इन चीज़ों के बारे में पता है, आपको Gmail पता है, आपको Gmail की tips पता है, आपको email schedule करना पता है, आपको धेर स तो सब्सक्राइब कीजिए, जल्दी सा सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकों पे click कीजिए, अगर किस तरह की वीडियो आप देखना पसंद करते, क्योंकि ऐसे धेर सारी वीडियो मैं हर सोमवार को शाम को पाच बज़े लेके आता हूँ आपके लिए, तो ज़रूर सब् सब्सक्राइब को आपको फिर से नोटिफिकेशन मिल जाएगी, नए वीडियो की फिलाल टॉपिक पे बढ़ते हैं हम यहाँ पे इस केस में Chrome ब्राउजर ले रहे हैं क्योंकि यह popular है, आप Microsoft Edge ब्राउजर में भी सेम काम कर सकते हैं, लेकिन Chrome ब्राउजर popular है, तो इस केस में यहाँ पे यह लेने वाला हूँ, Chrome ब्राउजर के अंदर क्या क्या चीज़े देखने वाले है, इसका एक और यू प फिर फिर डेता है पहले ही, आप सबसे पहले इसका इंट्रोड़क्षन तो मैं बता दू आपको यहाँ आपको निव टैब दिखाए दे रहा है, यहाँ पे निव टैब है और यहाँ पे ख्लोज बटन भी इस टैब को हम यहां से ख्लोज कर सकते और नय टैब लेना है, तो उसके बाद मैं बस नाम बता रहो आपको बाकी सरी चीज़े करके दिखाऊंगा या पर back और forward बटन दिया है जो की एक website में आप आगे पीछे जा सकते हैं और refresh करने के लिए आप रिलोड पेज बेसिकली ये बटन दिया है refresh और रिलोड बोल सकते हैं आप इसे अपाई से भी क बाद नीचे ये bookmark है ये मैंने add किया है ये अगर यहापे शो और hide करना है तो कैसे मैं आपको दिखाऊंगा साती में आप जीमेल अगर आ रहा है क्योंकि अलड़ी है अभी chrome browser में हम तो यहापे जीमेल और images इस तरह से दिखाए देगा और यहापे आपको options भी दिखाए द यहापे अगर आप click करते हो तो आपको यह product मिल जाते है और मैंने recently जो web pages सर्च किये है वो यहापे आपको दिखाए दे रहे है चलो ठीक है यह chrome browser बहुत ही simple introduction है तो आईए सबसे पहले हम directly address bar से website open करना जानेंगी जो भी website हमें open करनी है यहापे आपको उसका address bar लिखना है जैसे आपको google open करना है basically तो यहापे www.google.com आप type करोगे आपको www.google.com इतना भी type करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि यहापे क्या होता है कि basically google समझ लेता है कि यहापे मेरा वीडियो भी अपको दिखाए दे रहा है okay तो फिलाल वीडियो बाद में देखे यहापे plus sign जो दिया है उपर यहापे मैं plus पे क्लिक करता हूँ मैं YouTube से अभी plus करके एक नया tab ले रहा हूँ तो यहापे YouTube मेरा चालू है side में एक नया tab open हो चुका है जिसमें मैं search करूँगा या open करूँगा दूसरी website जैसे मैं open करो यहापे मेरी coastway.com नाम की website यह आपको पता नहीं तो मैं बताओ कि यह नई website जल्दी launch हो रही है launching soon तो यह website यहापे आपको दिखाए दे रहा है open हो चुकी नए tab के अंदर यह अलग-अलग tab यहापे आप नए tab open करोगे देर सरे tab open कर सकते और अलग-अलग website open कर सकते मैं close करता हूँ इसे मैंने इसे भी close किया ओके तो यह आपको idea आ चुका है कि website कैसे open करना है यहापे directly address बर में type कीजिए जो भी website आपको government के कुई website open करनी कुछ भी है आप यहापे open कर सकते फिलाल मैं google.com पे जाता हूँ चलो ठ यहापे क्लिक करके आप जब बोलोगे तो अटोमेटिक लिए सर्च हो जाएगा अगर आप मोबैल में उसकोते तो रहरिकली माइक रहता है desktop पे आपको mic करना पड़ेगा laptop में तो माइक रहता है इन बिल्ड तो search by voice एकदम सिंपल है यहापे क्लिक करके कर सकते है search by text channel अब्दूल कलाम एकदम सिंपल है नाम टाइप करो एंटर करो जैसे आप एंटर करोगे यहापे डेर सारे सर्च आ जाएंगे about अब्दूल कलाम यह दिखिए 2 करोड 47 लैक रिजल्ट यहापे आ चुके है और यहापे आप स्क्रोल करोगे तो नीचे आपको दिखाई देग यहापे आप क्लिक करो यहापे राइट साइड में भी आपको दिखाई दे रहा है कि उनका जनम कभी हुआ था और बाकी सरी चीज यहापे दी है और फिलाल आप इस पर अगर क्लिक करते हो तो और डीटेल में आपको बाइगर आपी मिल जाती है और यहाँ के कंटेंट आप फोरी इंट कर लेते हैं नोडड में मुझे डालना है तो यह पेश करता हम यह देखिए पूरी इंफोरमिशन यहापे आचुक्य है यहापे तो बहुत बढ़ा है तो इसका पॉरी इंफोरमिशन आपको यह दिखाई दे है आप वेशे वर्ड में भी ले सकते, Excel में भ बटन प्रेस करूँगा तो यह बैक हो जाएगा अगर मुझे अब्दुलकलाम जी कि फोटोग्राप्स देखने इमेज़ देखने तो मैं यहाँ पर simply images वाले options पर क्लिक करूँगा यह देखिए images वाले options पर जैसे मैं image की जो size है वो देखूँगा यह है लगबग 2000 pixel तो सबसे पहले मुझे यह देखना है कि यह image कौन से size में मुझे मिल रही है इस preview पर मत जाएगे यह जो preview दिखाए दे रहे है अभी देखिए मैं उसके बजवाले image पर क्लिक करता हूँ इसका preview भी लगबग इस image के जैसे ही आ रहे है प्रिव तो इतने ही आएगा लेकिन यह image जो आप download करके लोगे save करके लोगे तो इसकी quality आपको नहीं मिलेगी क्योंकि इसकी size देखे यह image की 342 by 450 बहुत ही कम pixels की size है और यह अगर आप कई पर प्रिंट करोगे तो blur आ जाएगा या वर्ड वगरा या कोई software में डालते हो तो वहाँ पर size बढ़ाने के बाद blur दिखाए देगा तो बड़ी size की image यहाँ पर ले लो और उसे आप save करो अब इसे पेस्ट कीजिए देखे यह image यहाँ पर directly copy paste हो गई है ओके आप इसे यहाँ पर कम ज्यादा भी कर सकते है अजस कर सकते है तो आपको आइड़े आ चुका है कि image यहाँ से copy की जा सकती है यह राइट लिक करके आप save image करेंगे तो आप desktop या जहाँ पर बीच ही देखिए यहाँ पर option आ रहा है कि आप कहाँ पर save करना चाहते है डाउनलोड desktop तो मैं desktop पर save करना चाहता हूँ नाम क्या देना चाहते यहाँ फाइल का नाम दीजिए और यही रहने देते perfect नाम है save कर देते सेव करने के बाद यहाँ पर आप क्लिक करके देख सकते हैं यह डाउनलोड हो चुका है कि नहीं हो गया क्या बात है तो ऐसे आप images डाउनलोड कर सकते हैं और आपको लगता है कि यार मैं जो image सेर्च कर रहा हूँ उसमें size प्रॉपर नहीं मिल रही है तो आप यहाँ पर tools म यहाँ पर लाज क्लिक कीजिए लाज साइस की जो images अवैलेबल है जाता तर इंटरनेट पर वह यहाँ पर दिखाए देगा दिखिए जितनी भी लाज साइस चोटी साइस की images नहीं आएगी basically ओके तो यह आपको idea आ चुका है अब यहाँ पर मैंने image search के बारे मैं basic बताए आ अब मैं यहाँ पर upload image पर click करूँगा और choose file देखिया upload image पर click करूँगा URL तो मेरे पास नहीं है अगर कोई website पर image पढ़ी है तो उसका URL यहाँ पर डाल सकते है लेकिन upload image पर मैं जाता हूँ choose file में जाता हूँ और desktop पर कोई भी image आपके पास है suppose desktop पर image मेरे पास मेरी image में लेत तो image जैसे upload हो जाएगी वह possible related search अबदुल कलम बता रहा है और यहाँ पर उनके photos भी दिखा रहा है तो image search भी available है image की size भी बताता है और image search भी यहाँ पर प्रॉपर हो जाता है अगर आप देखोगे हाँ लेकिन यहाँ पे आपका फोटो डाल होगे तो शायद ही आप से related कु क्योंकि उतनी popular आप नहीं हो ना तो अगर आप हाँ social media पे available है आपका account है social media पे वाइरल हो चुकर है social media पे basically तो फिर आप यहाँ पर search में आ सकते हैं computer और आगे clipart यह डेर सारे clipart मुसे मिलेंगे actual computer की images नहीं clipart मिलेंगे जो कि मैं यूज करता हूँ अगलग thumbnails वगेरा में अलग लग जग पर हमें यूज करने की ज़ुरवत पड़ती है आजकल digital advertising का जमान है दोस्तों तो हमें ऐसे images की ज़ुरवत पड़ती है लेकिन क्या हो तो मैं चाहता हूँ कि यार यह image मैं लेता हूँ और मैं कई पर globally publish करता हूँ कई पर मेरे business यूज के लिए लेता हूँ परस्नल यूज के लिए लेता हूँ तो मैं ऐसे images नहीं चाहूँगा मैं यूज करूंगा copyright free तो मैं tools में चाहूँगा tools में यहाँ पर सारी चीज है मैंने size ही बताया आपको लेकिन size के अलाव आप यहाँ पर color wise देख सकते हैं आप यहाँ पर type search कर सकते हैं आपको क्या search करना है clipart wise तो मैंने clipart आगे लिखा था लेकिन मैं यहाँ पर clipart अगर ले लूँगा तो basically यह देखिए clipart ही आएंगे बस okay यहाँ से भी आपको दिया गया है basically कि clipart आपको चाहिए तो clipart ही search कर लो तो मैंने खाली clipart वहाँ पर लिखा था लेकिन clipart लिखना या फिर यहाँ से भी आप इसे search कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर time भी दिया है कि last 24 hours में जोनों ने upload कि ऐसी images आप ले सकते हैं फिलाल images क के बारे में इसकी जरुदनिया में क्योंकि हम कोई news वगयरा डून रहे तो last 24 hours में कुन सी news आई वह हम यहाँ से देख सकते हैं past 24 hours में और यह है हमारे काम की चीज creative common license and commercial and other licenses तो creative common licenses जिनोंने जिनोंने आ लोग किये हैं वह आप यहाँ images ले सकते हैं और उन्हें आप use कर सकत हैं और यह commercial license वाले चाहिए तो आप यह भी ले सकते है commercial and other license तो वह images यहाँ पर display करती है और यह जो मैंने filter लगाया वह clear कर देना है तो मैं clear कर दिया तो आपको clip art लिखना है ऐसे कुछ जरूई नहीं है अपने computer लिखा तो आप यहाँ पर जाओगे tools में और यहाँ पर जाक सकते line drawing और यहाँ से भी search कर सकते है या फिर आप zip अब यह zip मतलब क्या होता है zip right गीप यह zip अलग लग लोग बोलते जियाए basically graphic interchange format याने animated image graphic interchange format यहाँ पर मैं click करता हूँ यहाँ दिखे इस image में क्या आ रहे है यह animated image रैट इसमें कुछ आपको particular animation बार बार वह animation होते websites भी बताऊंगा और आपको कुछ interesting 10 website भी बताऊंगा इस वाले particular video के अंदर है so don't worry जो interesting website जहाँ पर free content आपको मिल सकते है या free चीजे मिलेगी ऐसा भी मैं यहाँ पर core करने वाला हूँ अब png image का मतलब क्या होते है .png मैं आगे लिखूंगा computer.png अब मैंने यह लिलिया मैं इस पर click करता हूँ तो यहाँ पर जब मैं click करता हूँ तो यहाँ पर आपको दिखा दे रहे है यह box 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 आ रहे है तो यह जो transparent background आ रहे है इसे png image केते है transparent background वाली images हम कभी यूज करते जब हमें इसे कई पर यूज करना advertising के लिए इस image को तो मैं अगर इसको copy करता हूँ image को basically मैं आपको powerpoint में दिखाता हूँ मेरे पर powerpoint यहाँ पर open है और मैं यहाँ पर paste करता हूँ यह png है कि नहीं पता चल जाएगा right click और मैं यहाँ पर paste image यह दिख रहा है paste picture तो यह png है द search किया तो basically png रहेगा लेकिन कुछ images png में jpg भी आती है तो ध्यान रखे कि वो png है की नहीं वो check करें अच्छे से जैसे यह वाली image देखते हैं और यह copy करते हैं और paste करते हैं यह दिखिए right यह वाले में आप देखेंगी तो transparent background है नहीं है इसमें transparent background है तो png जो बहुत सार तो basically मैं यह idea दे रहा हूँ कि अगर आपको particular images चाहिए तो आप कैसे search कर सकते है png search कीजिए gip search कीजिए jp जो बेसिकली होता है यह joint photographic expert group और gip का full form होता है graphic interchange format full form भी याद रखिए तो चलिए google chrome introduction हो गया basic search भी हो गया अब मैं आपको बताना चाहूंगा google पे professionally search हम कैसे करते तो computer screen पर बढ़ते हैं और देखते हैं कौन को से professional search हमें google में पता होने चाहिए let's begin तो चलिए images search हमने जान लिया अब next topic की तरफ बढ़ते है professional search कैसे करते हैं मैं कुछ अपको अलग-अलग tips बताऊंगा search करने की तो यहाँ पे मैं all में click करता हूं इसे में delete कर देता हूं और हम professional search शुरू करते हैं सबसे पहले तो क्या होता है कि मुझे अगर कोई content search करने हैं तो मैं यहाँ पे search करता हूँ data entry jobs in Mumbai चल मुंबई ले ले लेता हूं और मैं enter करते तो जैसे मैं search करूंगा data entry jobs in Mumbai तो यहाँ पे आप देख सकते है result कितने आ रहे about 3,90,000,000 ओहो इतनी result आ चुके 3,90,000,000 तो मैं क्या करना चाहूंगा 3,90,000,000 इतने में धूनना तो बहुत देख रहे है code में लिखोंगा इस तरह से एंटर करूंगा जैसे मैं enter करूंगा यह देखिए 19,60,000,000 तो यहाँ पे क्या होता है कि एक specific zone में search होता है specific search होता है याद रखी हो तो यह particular search करने के लिए बहुत useful होता है double codes के अंदर आप यह करोगे तो Google को आप बता रहे हो कि ब इसको लाके आपके सामने रख रहा है तो अभी आपने data entry jobs in Mumbai डाला तो उसने specific data entry jobs in Mumbai इस वाले particular sentence को ही search किया और जो pages उसे मिल रहे है वही आपके सामने यहाँ पे लाके रखे है तो यहाँ पे जाकर आप specific search आप ले सकते है इस code की मदद से double inverter को माप दोगे तो यह specific search होता है एक नई trick याद रखिए search करते समय उसके अलवा अगर आपको specific website पे search करना है जैसे आपको search करना है मेरी एक website है जिसमें आपको search करना है triple C exam के बारे में मैंने कुछ बताया कि नहीं उस website के उपर तो आप यहाँ पे लिखिए website का नाम जैसे मैंने लिख दिया learnmoreindia.in space और मैं ने search किया है उससे related result तो यहाँ पे triple C course क्या है triple C course in Hindi यह दिखाए दे रहा है तो यह आप यहाँ पे click करके उस website की उपर जाके इसके बारे में और जानकारी ले सकते है वैसे मैं आपको बताओ कि यह learnmoreindia.in जहां पे आपको धेर सारी जानकारी मिलेगी और exam के questions भी मिलेंग वो search आप यहाँ पे कर सकते हैं तो आप आगे का search में बताओ आपको कि अगर आपको कोई PDF फाइल चाहिए, PPT फाइल चाहिए या फिर आपको कोई Excel फाइल चाहिए तो आप उसे भी यहाँ से download कर सकते है Google की मत से लेकिन उसे specifically search करना पड़ेगा जैसे मुझे एक book पढ़ना कुछ live में अगर आपको लगता है कि changes नहीं हो रहे तो आप उस book को पड़ो और उस book में आपको पता चेलेगा कि भई आपको उनसे character हो फिलाल में जाता detail में नहीं जाओंगा file type लिखूंगा PDF मुझे इस book का PDF चाहिए तो मैंने लिखा who move my cheese file type PDF आप देख पाएंगे यहाँ पे who move my cheese PDF file यहाँ पे आ चुका है मैं focus भी कर देता हूँ यह देखिए PDF राइट अब मैं इसे open भी करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पर मैं click करता हूँ इसके उपर और यह देखिए यह पूरा-पूरा book यहाँ पे आ चुका है आराम से आप पढ़ सकते इसे या फिर इस बताते हूँ तो मैंने राम सेर्च किया राम सेर्च करते ही यहाँ पर मैं images में दिखाना चाहूँगा पहले यहाँ पर देखिए RAM तो आ चुका है लेकिन यह भी आ गया यह भी आ गया यह राम नाम की कुछ यहाँ पर कार भी दिखाय देरी basically तो यह क्या है अलग-अलग सर है और यह एक ही राम यहाँ पर आ चुका है तो specific search के लिए आप plus भी add कर सकते हैं किसी word के आगे याद रखिए एक professional search याद रखिए time saving search है तो अभी आगे मैं बताओ कि आपको अगर आपने यहाँ पर एक number लिखा है जो कि है कुछ particular number आपको पता नहीं कि यह million billion क्या है कितना trillion है तो आप यह पर is equal to करो और यहाँ पर English लिख दो जैसे आप यहाँ पर English लिखोगे तो 123,548,564,000 जो भी है तो यहाँ पर आपको बता देगा तो यहाँ पर मुझे इसके बारे में बताना था ओके तो यहाँ पर मैं कुछ interesting search आपको बताना चाहूंगा जो कि professional तो नहीं लेकिन interesting है जैसे आपको पता है कि windows अभी हम 10 ही इस्तामाल कर रहे है 11 भी आ चुका है लेकिन पुराना जो windows है windows 98, windows 93 तो वो interface कैसे थे अगर आप देखने में interested हो तो बस आपको लिखना है windows 98, 97 लिख दे मैं 98 और try यहाँ लिख दो windows 98 try और यहाँ पर जो search आ रहा है यह दिख windows के interface को इस्तमाल कर सकते हैं बहुत सरी चीज़े windows 98 अगर आपके जमाने में था आप अगर उस जमाने के हो तो तो आपके लिए एक थोड़ी सी भूली भी सरी यादे यहाँ पे generate हो जाएगी और windows 98 के जगह में 93 अब यह तो बहुत पुराना हो गया तो यह तो भई यह गया है और जैसे मैं यूज करता था windows xp मैं windows xp से शुरुआत कर चुका हूँ मेरे जमाने में windows xp था तो windows xp ट्राइ करता हूँ मैं और यह दीखे ओहो याद आ गया मुझे वो सारी चीजे जो कि मैं यूज करता था इनको और मैं इसमें गाना प्ले करता था यह फेवरेट और नहीं किया है तो आपको यह सुनाई नहीं देगा एक मिनिट तो अब मैंने internal system sound भी on कर दिया है तक कि आपको सुनाई दे कि भाई यहाँ पे गाना बज रहा है की नहीं बज रहा है अरे बज रहा है यार बज रहा है ओके फिलाल स्टॉप किजिए और यहाँ पे आप ग की होगी भाईया यह बहुत popular operating system हुआ करता था तो अभी यहाँ पे कुछ और interesting search के तरफ जाते है जो कि मैं यहाँ पे directly browser में type करूँगा मैं क्या type करो मैं type करो e-l-z-o-o-z.im यह क्या है यह Google का उल्टा है Google का उल्टा मैंने यहाँ पे type किया .im लिखा और enter किया तो यहाँ सारे अलग लग चीज़े यहाँ पे आपको मिल रहे और यह सारी चीज़े आप चेक आउट कर लो मैं हर एक को नहीं क्लिक करके बताऊंगा मैं एक ही क्लिक करके बताऊंगा under order search करना है मुझे तो मैं यहाँ पे click करूँगा यह दिखिए under order search क्या बात है मैं fish को यहाँ पे इधर भी जा सकते back करके और कुछ चाहिए आपको यहाँ पे देखिए न बहुत सरी डिर सरी चीज़े दी है तो यह सारी चीज़े आप देख सकते हैं इंटर्टेनिंग है बाकी कुछ ने इसमें ओहो Google पूरा यह my god इसके उपर मैंने एक वीडियो बनाय ता ओलड़ी यह Google इधर चला उधर चला राइट यह देखिए Google को ऐसे उठा उठा कि आप पटक सकते हैं राइट तो Google के अंदर यह सारी चीज़े दी है बस इस वाले वेब साइट के राइट तो यह एक इंट्रेस्टिंग सर्च मुझे लगे इसलिए मैंने आपके साथ यह पर शेयर किये है तो अब हमने प्रोफेशनली सर्च और फणी सर्च भी देख लिया अब हम देखेंगे इस वाले बार के बारे में यह जो दिखाए दे रहे हैं यह बुक मार्क है बेसिकली और यह पर कुछ मैंने बुक मार्क भी करके रखा है जैसे मैं मेरा लर्न मोर चैनल एक्सेस करना च सबसे पहले तो यह जो बार है यहाँ पर कैसे लाना है यहाँ पर तीन डॉट जो राइट साइड में दिखाए दे रहे हैं आपको यहाँ पर आपको क्लिक करना है तो इन तीन डॉट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आ रहा है बुक मार्क और बुक मार्क ऑप्शन में दोस्ती और यह channel विजट करने के बाद मैं चाहता हूँ कि यह bookmark में अड़ करूँ तो मैं यहाँ पर click करूँगा इस पर घुक करणगा, यह पुरा path select होगा select होने के बाद इसे son one पर तो और जहां पर भी रखना है मुझे यहां पर रखना हुग्जे एक लइन आ रही है, लंबी शी यहां पर रखना है जहां पर मैं रखना चाहता हूँ, आप यहां पर मैं रखना हूँ देखें, control ship B, control ship B, show or hide, आप bookmark बार को कर सकते हैं, चलिए, अब आगे बढ़ते हैं, अब मैंने धेर सारी चीज़ें यहाँ पर विजिट की, मैंने अलग-अलग channel विजिट की है, तो अलग-अलग website भी विजिट की, अब मैं नहीं चाहता हूँ किया, यह सब कोई किसी को बता चले कि मैंने क्या-क्या विजिट किया, तो मैं जाओंगा, control H में, यानि history में जाओंगा, control H में प्रेस करूँगा, या फिर यहाँ पर अगर अप है, तो यहाँ पर तीन डॉट दिखाए दे रहे ना, नहीं पता चलेए, तो आप एक-एक-एक चेक करते जाओ, और इसे क्या कर दो, डिलीट कर दो यहाँ से, आपको लगता है, यह मुझे नहीं दिखाने यहाँ पर, तो डिलीट आप कर सकते हैं, वैसे आप इसे डिरेक्ली डिलीट करना चाहते हैं, तो clear browsing data page जाएं, और यहाँ पर आप डिलीट कर सकते, यह देखें, last hour, कभी का डिलीट करना चाहते, last hour, last 24 hours, last 7 days, last 4 weeks, और इसमें क्या-क्या डिलीट होगा, इसमें history डिलीट होगी, पूरी के पूरी, जो सर्च किया है, इसमें cookies भी डिलीट होगी, यह जो site में cookies save होता है, मतलब cookies क्या होता है, बहुत सारी sites क्या करती है, कि कुछ content आपके browser में load करती है, जैसी ही website आप visit कर लेते हैं, तो उसको cookies बोला जाता है, और इससे क्या होता है, site fast load हो जाती next time, तो इसके लिए cookies, यहां पे बहुत सारी site का data, cookies में पढ़ा रहता है, इसलिए cookies भी आप यह से clear कर सकते, और cache image and files भी clear कर सकते, cache memory, तो इन सबको आपको clear करके, ब्राउजर को clean रखना है, तो यहां पे click करो, all time पे click करो, और सबको clear करो, आपको लगता है, जिसमें पुराने data से हो रहता है, पुराने login से हो रहते है, तो ऐसे समय में उस website में कुछ update हो गया, तो यह properly, उस website में cookies clear का option नहीं डालते हो, लोग नए update के बाद, तो ऐसे में आपको cookies खुद से clear करके, उस website को visit करनी पड़ती है, तो आप यह cookies यहां से clear कर सकते हैं, अगर किसी ने का कि cookies clear करके website visit करो, तो you can clear it, तो यहां पे एक तो आप control H बटन प्रेस करो, यहां से जाकर करो, एक एक नहीं तो यहां पे जाकर clear browsing data पे जाकर, आप clear कर सकते हैं data को, लेकिन जरूरी नहीं कि आप data को clear करो, लेकिन मैं आपको बतारों कि data अगर आपको clear करना है, तो एक एक website delete करने साचा आप यहां पे जाकर browsing data यहां से clear कर सकते हैं, तो यह basic information आपको पता होनी चाहिए, कि भई हम website पे search करते हैं, अगर आप search करना चाहते हैं Chrome पे और आपको लगता है कि आपको clear करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ीगी अगर history save नहीं हुए, तो उसके लिए Chrome browser में आप control shift and press कीजिए, यह फिर यहां पे click करके यह देखिए, new incognito mode open कीजिए, new incognito mode का मतलब होता है कि आपकी identity hide रहेगी, आप जो भी search करोगी, उसका history भी store नहीं किया जाएगा, कुछ भी नहीं, तो आप यहां पे जाओ और उपर search करो, जैसे आपको search करना है Google या जो भी search करोगी, इसकी history बिल्कुल store नहीं होगी, इसकी history बिल्कुल store नहीं होगी, क्योंकि आप अभी हो incognito mode में, right, incognito, आपकी identity याँ पे hide रहेगी, okay, मतलब आपकी history store नहीं होगी, so control shift and press कीजिए, incognito mode आएगा, नहीं चाहिए, तो close कीजिए, अलग सा tab open होता है, ये chrome browser के अंदर, okay, clear है, आपको अलग सा tab, मतलब अलग से window ही open होती है वहाँ पे, तो चलिए एक बात तो आपको नहीं पता चलिए, कि वहीं incognito में हम search करेंगे, तो हमारी history store नहीं होगी, अब देखिए, ये सारी चीज़े, बहुत सरी लोग use करते भी होगे, उनके लिए ये एक दम बच्चों जैसा खेल होगा, लेकिन ये पेशली उन लोगों के लिए मैं repeat करता हूँ, कि जिनको अलड़ी पता नहीं इन चीज़ों के बारे में, अब मैंने क्या किया, बहुत सरी बार अभी मैंने याप एक website visit कर ली, यहाँ पे एक website visit कर लिए, यहाँ पे एक नया टैब लिया, इसमें भी website visit की जैसे मैंने learn more India visit किया, और यहाँ पे नया टैब करके और भी website visit किया, लेकिन मैंने इसे close कर दिया गलती से, इसे भी close किया, अब मुसे दुबारा visit करना है, तो मैं Ctrl-Shift-T बटन पर इस करूँगा, Ctrl-Shift-T याद रखिए, जो आपने website close की accidentally या गलती से close हो गई, यहाँ पे देखिए, गलती से close हो गई, तो आपको दुबारा उसे प्राउजर में टाइप करने के जबतने, Ctrl-Shift-T कीजिए, Ctrl-Shift-T कीजिए, revisit पर हो जाएगी website, है ना interesting, तो यह एक shortcut की याद रखिए, अब दोस्तों बहुत सारे बार क्या होता है, कि हम कोई website पर यहाँ पर sign in कर लेते हैं, मतलब हमारे user id डाल देते हैं, जैसे यहाँ पर एक मेरी website है, मैंने user id एक demo account बनाया, और password भी मैंने enter कर दिया यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ पर I am not robot पर, टिक करके keep me sign in नहीं रखा, यहाँ पर login पर मैं click का तो, जैसे मैं login करूंगा, यहाँ पर Chrome browser के अंदर देखोगे, right side में एक pop-up आता है, कि यह password आप save करना चाहते हैं, मैंने इस्सें सेव Kyra, right, अब मैंने इस password को यहां पर save कर दिया, अगर नहीं किया तो अलग बात है। मैंने इस password को यहां पर save कर दिया, तोました, तो सेव करने के बाद क्या होगा कि यह password अगर यहां पर यह अपर save है तो next time login okay time के यह password यहाँ पे save इसलिए क्योंकि हमने उसे Chrome browser में save करके रखा है तो मैं क्या करूँगा मैं जाओंगा कहाँ पे दिखिए यहाँ पे तीन options जो दिखाए दे रहे हैं इलिपसे उसमें मैं settings में जाओंगा यहाँ पे settings हमें जाननी यह थोड़ी सी setting में जाने के बाद यहाँ पे आपको autofill option मिलेगा setting में autofill में जाना है autofill में जाने के बाद passwords में जाना है और password में यहाँ पे दिखाए दे रहा है वो password हमने save किया है तो password यहाँ पे देख भी सकते आप यहाँ पे click करके देख सकते बहुत सरों लोगों को यह पता नहीं होता है कि यहां से password कैसे remote किया जा सकता है और यहां पर अगर वो जब आप save कर रहे हो तो never save एक option आता है वहां से अगर never करते हो तो यहां पर never save आ जाता है तो यह एक option आपको पता होना चाहिए setting के अंदर इस पेसिली आपको जो लगता है वो profile आप यहां पर choose कर सकते है basically मैंने यह color रखा है chrome profile change कर सकते है और धेर सारी चीज़ यहां पर दिये आप language में जाकर यहां पर change करना चाहते है तो language English की जगा लग कुछ रखना चाहते है about chrome के बारे में extension वगरा यहां पर दिया है बहुत सरी चीज़े लेकिन फिलाल यहां पर हमें इतनी जरुदनी जो important चीज़े जो मैंने आपको बताई वह आपको है password से related जो आपको याद रखना है यहां पर बाकी सारी चीज़े default रहते है यह settings तो आपको इतनी ज्यादा settings करने की ज़रुदनी setting में इतना हाथ लगाने की ज़रुदनी आपको अब मैं next बताने हो ला आपको मैंने Google website यहां पर open करके रखी अब मैं यहां पर Google में Hindi में टाइप करना चाहता हूँ Google में या Chrome browser में basically मैं Hindi में टाइप करना चाहता हूँ मैंने Google का example लिया लेकिन Chrome browser में कई भी मुझे Hindi में टाइप करना है तो मुझे extension इंस्टॉल करना पड़ेगा अलग language में टाइप करने के लिए तो अगर मैं या भी टाइप करूँगा तो यहां पर देखें English में टाइप होगा यह राइट और यहां पर मैं Hindi भी select कर लेता हूँ तो यहां पर मैं टाइप करता हूँ तो Hindi में सर्च होने वाला है लेकिन यहां पर English में ही टाइप हो रहा है Hindi में नहीं राइट तो आपको तो वह Hindi make ऐसे लेना है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप करेंगे यहाँ पर extension install, तो यहाँ पर तीन डॉट जो दिखाए दे रहे हैं, जाए है, जाए है, और यहाँ पर आपको आना है, extensions पर, दिखाए दे रहे है, extensions पर आप जैसे, क्लिक करोगे, extension में यहाँ पर, इन लाइन दिखाए दे रहे हैं, यहाँ पर आईए, ओपन क्रोम वेब स्टोर, ओपन क्रोम वेब स्टोर में आईए, और वेब स्टोर के अंदर आपको सर्च करना है, Google Input Tool, आप यहाँ पर ढ़े सारे extension डाल सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, फिलाल मैं Google Input Tool के बारे में बता र आप से हैं, तो इसे हम लेते हैं, और add to Chrome करते हैं, और यह secured है बहुत, लेकिन अनप्शन आप extension मत इंस्टॉल करो, मैं पहले आपको अलट करूंगा कि कुछ extensions से रहते हैं, जो आपका data शायद चूरी करने के चांसे से, शायद, बट कैसे कि Google वैसे भी verify करता है, लेकिन फिर आपको क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपका extension है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, जैसे आप क्लिक करोगे extension यहाँ पर दिखाए देगा, सामने आ रहा है, यह देखिए extension, लेकिन आपको इसे पिन करना है, यह बार बार, जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आएगा extension option में चाहिए, वो पूछ रहे कि इसमें कौन सी languages में switch होना है आपको, जितनी languages चाहिए उतने add कर सकते हैं, तो मैं नीचे scroll करूँगा यहापे English language को add कर दूँगा, और नीचे scroll करके यहापे Hindi language जो दिखाय दे रही है, यह भी add कर दूँगा, right, Hindi में इस तरह से Hindi और English language आपको में उपर रख दिया, तो यहापे आप देख सकते हिंदी उपर आगे, यहापे Hindi select करोगे, तो अभी आप का पर आजाओ, Google में आजाओ, यहापे अपनी Hindi select किया, यह देखिए, highlight भी है, right, दिखाय दे रहे है, highlight है, blue में है, तो अब आप जो type करोगी यहापे, मैं, जैसे मैं मैं type किया, यह देखिए, मैं कुछ search, यह दिखाय दे रहा है, नीचे option आ रहा है कि आप search में क्या लेना चाहते हो, तो आप यहाँ से ले सकते हैं, search में क्या लेना चाहते हो, तो यह एकदम Microsoft Indic tool की तरह ही है, Microsoft Indic tool क्या आपको पता नहीं, तो इसके उपर मैंने recently एक वीडि करना है, यह मैंने upload किया था, जरूर जाके चेक कीजिए, अगर आप इंट्रेस्ट रोड़ो, description में link दीए, मैंने channel की, तो हिंदी में type कैसे करना है, मैंने आपको बता दिया, यहाँ पर, यहाँ पर shortcut keys भी आप इसके लिए assign कर सकते हैं, यहाँ पर shortcut की already होती है, लेकिन keyboard settings, यहाँ पर देखिए, keyboard setting में चाहिए, और इसमें आप shortcut keys assign कर सकते हैं, वहाँ switch करने के लिए, toggle current input tool के लिए, क्या shortcut की आप assign करना चाहते हैं, तो मैं generally यहाँ पर Ctrl G रखता हूँ, तो मैं यहाँ पर edit पे click करूँगा, और उसके बाद Ctrl G button प्रेस करूँगा, जैसे मैं Ctrl G button प्र देख सकते हैं, अगर मैंने कैसे type किया तो यह English में type हो रहा है, मुझे हिंदी में चाहिए, तो मैं Ctrl G दुबारा प्रेस करूँगा, Ctrl G मैंने प्रेस किया, यह देखिया, यह blue में हो चुका है, उपर देखिया, यहाँ पे focus कीजिए, यह blue में आ गया, इसका मतलब अभी हिंदी में type होगा, राइट हिंदी में type होगा, जो भी आप type करोगे हो, तो यह आपको idea आ चुका है कि extension कैसे install करते हैं, कैसे इस्तमाल में लाते हैं, तो दोस्तों अब हम सीखने वाले Gmail पे account कैसे बनाते हैं, email कैसे send करते हैं, और email के बारे में बहुत कुछ जानकर ही हम ले चाहिने वाला है, Chrome browser के बारे में, या email अगरा के बारे में, तो जरूर शेर कीजिए, और साती में comment जरूर कीजिए, एक comment लिखने में क्या जाता है, comment लिख दीजिए, आपको कैसे लाग रहा है, अब तक कब वीडियो, और अगर आपको मेरा teaching style पसंद है, तो description में जाहिए, मैं हमेशे चीज़े detail में पढ़ाता हूँ, ये detail में हर एक topic के बारे में मैंने उस course में explain किया है, तो अगर आप interested तो check out जरूर कीजिए, description में link है, फिलाल, Gmail account कैसे बनाते है, देखते है, तो आईए, अब हम सीखने वाले है, Gmail के उपर, email account कैसे हम create करते है, अपना Gmail account कैसे basically create क करना होता है, वो देखने वाले है, तो आप google.com website visit कीजिए, या पर Gmail पर click कीजिए, या फिर sign in पर click कीजिए, देखे, जिस तरह से आप Gmail पर account बनाएंगे, वैसे आप Microsoft या और site पर भी बना सकते है, registration process लगबग सहीं ही रहता है, तो मैं या पर sign in करता हूँ, तो sign in के लिए ह पूछ रहा है कि आपका email ID और phone number दो, लेकिन हमने email तयार नहीं की है, तो कहां से दे, तो पहले हम तयार करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, नीचे option दिया है, आपको, create account, जैसे आप create account पर click करोगे, वो पूछे किस के लिए बना रहे है, अपने लिए बना रहे है, बच्च आपको एक ऐसा email ID लेना पड़ेगा, जो किसी और नहीं नहीं लिया है, तो यहाँ पर कुछ आपको number, सब्सक्राइब आपने इतना ही लिखा और आगे बड़े, तो यहाँ पर बताएगा, वो बताएगा, और उसने बोला कि यार यह accepted है, अभी दिखाए दे रहे है, अगर इसकी जगह, suppose मैं लेता हूँ, 1999, तो शायद यह भी, यह भी accepted है, तो बतलब ऐसा होता है, कि आप यहाँ पर number, add करके email ID को choose कर सकते है, क्योंकि आपके नाम से email ID तो बनना मुश्किल है, नाम और surname से बस उतने ही, क्योंकि वो already available लेता है, अच्छा मैं सतीजडवे नाम से ब नाम उपर भी मैं इससे divide कर सकता हूँ, course pay help, इस तरह से, okay, नाम और last name इस तरह से आप रख सकते है, course pay help, course pay help, करके यहाँ पर मैंने रख दिया, यह email ID देखते है, यह create होता है कि नहीं होता है, मतलब यह already available आता है कि नहीं, already available तो नहीं आएगा, क्योंकि course pay नाम नया है, न numbers and symbols, तो आप यहाँ पे 8 और उससे ज्यादा character add करो, जो कि letter भी रहेंगे, numbers भी रहेंगे, और symbol भी रहेंगा, password चूज करते से मैं हमेशे याद रखो कि वो आपको याद रहा है, ऐसा password लो, और जो आपके नाम और surname या बडडेट से थोड़ा सा अलग रहे, लेकिन याद र रहेंगे, लेकिन यहाँ पे मैं password enter कर रहा हूँ, और मैं special character mix करूँगा, यहाँ पे, तो चलो ठीक है, मैंने यहाँ पे password डाल दिया है, जो भी password मैंने डाला है, वो security reason के कराम आपको नहीं बताऊँगा, password डाल लेके बदा, confirm password में भी वोई password आपको enter करना है, right, अपकोस करेगा, क्योंकि security और show password करके आप देख सकते, आपको लगता है कि यार आपने जो type किया वो proper नहीं तो show password करके आप देख सकते, right, और फिलाल मैंने तो proper type किया है, और next मैं click करूँगा, यहाँ पे next click करते है, वो पूछेगा कि आपको phone number दो, phone number दो, phone number दो verify करने के लिए कि अब है आप ही हो, क्योंकि आपको एक OTP बेज़ेगा, उसके बाद यह आपका email ID बनेगा, पहले एक compulsory नहीं करता था, अभी phone number compulsory किया है, तो मैं यहाँ पे phone number एंटर करता हूँ, और इस phone number को मैं यहाँ थोड़ा सा blur रखूँगा, जो कि है security reason के कारण, क्योंकि अगर phone number आ और यह recovery email address यह optional है, यह आप डाल भी सकते नहीं भी डाल सकते, recovery email ID इसके लिए होता है, कि अगर आप in case email ID का password या बहुत कुछ भूल जाते, password भूल जाते या पिर कभी space security का issue होता है, तो यह recovery email ID पे आपको mail आता है, उसको अगर आप click करते तो वहाँ से आप इस email को recover कर सकते है, तो इसके लिए आप दे सकते हैं, अगर आपके पास email already है, नहीं है, तो इसे छोड़ो, optional है, तो यहाँ पर बड़्डेट इंटर करो, और जेंडर भी select करो, बड़्डेट और जेंडर सेलेक करने के बाद यह सारी चीज़े यहाँ पर जेंडर तो बेसिकली बलर रखने लेकिन बाकी की चीज़े मैंने बलर रखे और मैं next करूंगा, जैसे मैं next करूंगा, यहाँ पर मुझे एक OTP के लिए option आएगा, कि OTP send करना है, तो जैसे मैं next करूंगा, verify your phone करके screen आएगी, वो बोलेगा कि हम एक OTP भेज रहे है, आपके number पर OTP हमें बता दो please, OTP अगर already account valid माना जाएगा, sign in किया जाएगा, तो एक मेरे mobile पर OTP है, मैं इसे पटा पटा इंटर कर देता हूँ, और मैं इसे verify करता हूँ, यह सारी चीज़े थोड़ी सी blur मैंने इसलिए रखी, आपको मैंने पहले ही बताया, तो यहाँ पर पूछ रहे हैं कि यह receive video calls वगरा वगरा yes, I am in करो, skip करने के ज़रूद नहीं, यह सब रखा तो भी चलेगा, yes, I am in, नीचे scroll करो, और यहाँ पर I agree करो, ओके, इस तरह से आपको दो-चार स्टेप्स फॉलो करने हैं, और आपका Gmail अकाउंट बन चुका है, यहाँ पर एक आउतर दिखाए दे रहे हैं, और इमेल पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर आप देखेंगे कि भई हम आ चुके हैं, इन बॉक्स के अंदर हमारे जीमेल के, और यहाँ पर एक इमेल भी आ चुका है, गूगल की कम्यूनिटी की तरफ से वेलकम, राइट, वेलकम कोर्स पर आपका सौगत है, अभी हम इन बॉक्स में आ चुके, सबसे पहले तो हमें यह उतर बदलना है, यहाँ पर आप क्लिक कीज़े, यहाँ पर एक फॉटो का इकॉन दिया है, यहाँ पर क्लिक कीज़े, और आप जो लोगों लखना चाते, जो इमेज रखना चाते अपना खुद का, तो आप यहाँ पर एड़ पे शायद available है यह रख देता हूँ या फिर आप logo रखना चाहते तो logo भी आप रख सकते है यह फोटो यहाँ पर upload हो चुका है उसने बोला कि crop कैसे रखना है cropping आप कर सकते यहां से बूम हो गया got it यह देखिए profile picture अभी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है हो गया profile picture तो add हो गया अब यह तो profile picture हमने add किया अब हम जानते इस panel के बारे में सबसे पहले यहाँ पे compose button दिया है compose button से हम नया email compose कर सकते किसी को भी email बेजना है तो यहां से हम बेज सकते मैं दिखा इन बॉक्स में तीन टाइप है primary, social और promotion email यहाँ पे दिखाए देंगे दिखिए promotion के email यहाँ पे promotion के email आना चलोगे क्या बात है okay और social email यहाँ पे दिखाए देगा आपको और primary email यहाँ पे दिखाए देगा social media का email right facebook और अगर यह account आप link करते हो तो तो यह तीन email के यहाँ प पे मिल जाएगा okay right यहाँ पे आपको मिल रहे है email और अगर मैं star से इसे हटा देता हूँ दुबारा मैं इस पे inbox में star पे click का तो अभी कुछ नहीं है आप तो आप कोई important email से उन्हें आप star में रखना चाहते तो आप star में रख सकते हैं और इसमें भी multiple star होते हैं जो कि मैं आ important tips बताने हो तो उसमें मैं cover करूंगा यह वाला और यहाँ पे right side में आपको email delete करने के लिए option आ रहे है कि इसको delete करने तो आप यहाँ से delete कर सकते हैं आप इसको snooze करके रखना चाहते है अब यह snooze क्या होता है basically star के नीचे option दिया है snooze पे अगर आप click करते हो तो यह अभ हाँ पे चला गए snooze में snooze किया ना यह देखिए email है आपके आपके अबी पढ़ सकते हैं लेकिन आपको यह snooze यह alert देगा जैसे आपको snooze देता है कि हाँ alarm हो गया तो आपने उसे snooze पर रखा तो बार बार पाच पाच मिनिट में आएगा वैसे यह कल 30 जुन को मुझ पर बेज दिया तो सेन में दिखाया देगा और कंपोज में जाकर सेव किया तो ड्राप्स में दिखाया देगा आदा email जो भीजा नहीं है ड्राप्स में आ जाएगा ओके और यहापे more में कुछ options है जिसमें आपको important emails भी आप यहापे mark करके रख सकते है चैट से schedule email कर सकते ह यहापे तो email कैसे schedule करना है उसका भी मैं आपको detail बता दूँगा don't worry all mail यहापे दिखाय देगा यहापे spam है spam क्या होता है कि कई आपको email भीजता तो उसमें attachment रहती है और ऐसे में Google को लगता है कि यह insecure mail है तो उसे spam में डाल देता है advertising के mail भी spam में आते है बहुत सरे तो आपक एक बार अपना spam भी check कर लो कभी-कभी spam में आ जाता है spam folder check कर लो spam में mail आता है और उसे आप move कर सकते इंबॉक्स में right अगर इस email को मैं delete कर देता है यहा से मैं delete किया तो यह यहा पे delete हो गया लेकिन पर्मानन नहीं temporary या आपको प्रमानन नहीं तो ट्रैश फोल्डर में आ चुका है यहा से अगर मैं इसे delete करता हो तो भही यह पर्मानन डिलेट हो जाएगा right तो यह trash folder से आप move करते हो यहा पे move और manage label भी आप यहाप पर group भी तायर कर सकते हैं बहुत कुछ create new label पर click करके आप यहाप यहाप नया label तायर कर सकते हैं और नया folder भी तायर कर सकते हैं basically आपको यह overall idea होना जाए कि इसमें क्या-क्या options है अब यहाप एक compose में मैं click करूँगा और पहले email भीजना सीखेंगे right compose में पहले email भीजना आना चीना में तो मैं जैसे compose पर click करूँगा यहाप एक dialer box आ रहा है अब इस dialer box में आ जाते हैं जारा zoom कर लेते हैं यहाप टू में उसका email id लिखेंगे जिसको हमें भीजना है तो मैं यहाप पर email id लिख देता हूँ एक learnmoreprohelp.gmail.com इस तरह से मैंने email id पूरा लिख दिया टू में जिसका email id लिख देता है उसको चला जाएगा और मैं चाहता कि और और एक person है उसको भी बेजना है साथ में तो मैं कॉमा करूँगा और यहाप उसका email id लिख हूँगा अब क्या होता है कि कई बार हम जो mail कर रहे है यह suppose एक company के particular person को कर रहे है और आपको लगता कि इस person के साथ साथ उसका manager है एक company का employee को आप कर रहे हो customer के रहे सपोज और आपको लगता कि आपके बस manager का email id तो आप manager को CC में रखो कि मैंने इस employee को यह काम बताया था या फिर यह मैंने ही किया था तो manager को अगर आप CC में रखो कि तो उसको पता चलेगा कि भई हाँ यह काम इसको दिया गया है तो manager ऐसा करता है generally manager अगर किसी को काम assign करता है तो वो उसके particular boss को भी एक CC कर देता है और अपने employee को two में रख देता है तो boss को पता चलता है कि हाँ इस employee को यह काम इन्होंने assign कर दिया है और यहाँ पे BCC में क्या होता है blank carbon copy आपको लगता है कि भई उपर जो email id मैंने लिखे उनको ना पता चले कि भई इसको भी मैंने बेजा है देखिए अगर आप CC में email id रखते हो मैं यहाँ पर कुछ भी रख देता हो यहाँ आदमीन एडरेट course pay या कुछ भी है ऐसा एक email id है course pay.com हो गयरा है ऐसा example email id लिया मैंने तो यह email id पर क्या होगा कि इसको पता चलेगा course pay.com admin को प लेकिन blank carbon copy में अगर आपने यहाँ पर suppose मैंने लिख दिया boss कुछ भी लिख दो boss at the rate course pay.com तो यह boss को अपने यहाँ पर रखा है तो ना learn more pro help को पता चलेगा ना admin को पता चलेगा किसी को भी नहीं पता चलेगा कि boss को एक carbon copy भीजी गई है क्योंकि यह blank carbon copy है इनको बिलकुल न पता चलेगा तो आप चाहते कि एक copy एकदम management को भी चला जाए जो भी senior management है boss है जो भी है और इनको ना पता चले तो आप BCC में उनको रख सकते हैं तो यह depend है आपको BCC अगर आड करना है नहीं करना है CC BCC और करना है तो कर सकते है ने आड करना है तो skip किजी और automatic यहाँ से र BCC email मिलता है उसको पता चलता है कि हाँ यह task इसको बताया है और मेरे पास इसका carbon copy भेजा है इस तरह से होता है और BCC वाले को तो पता चलता है कि किसको किसको भेजा है basically तो यहाँ पे आपको subject लिखना है अभी तो अगर आप job के लिए apply कर रहे है या किसी को payment के लिए reminder कर र मैडम अलो सर और मैडम है न तो यहाँ पर बाकी का पूरा लेटर आ जाएगा जो भी आप यहाँ पर लिखना चाहते है पूरा पूरा format आप लिख दो पिलाल मैं यह पूरा format नहीं बता रहा हूँ लेकिन हेलो सर और मैडम यो लाश्ट डेय ओ पेमेंट इस लाइक लाइक आप लिख सकते हैं मैं बस एक्जांपल बता रहा हूँ और पूरा amount लिखो और लाश्ट में यहाँ पर signature वगर आप आड़ कर सकते हैं वो signature आइड कैसे करना है मैंने आगे बताया आपको कि यहाँ एक email में आपका signature कैसे आ सकता है multiple signature कैसे आड़ करते हैं तो आगे gmail tips में मै आपको बताने वाला हूँ so don't worry about it तो यहाँ पर फिला लाम लिखते है thanks and regards thanks and regards जैसे मैं लिखूंगा यहाँ पर automatic भी यहाँ पर suggest करता है आपको google और मैं यहाँ पर नाम लिख देता हूँ मेरा ठीक है चलो यहाँ पर यह सब हो गया email अब मैं send कर सकता email को लेकिन एक minute रुक अलग दिखे तो आप उसका font बदल सकते, bold कर सकते आप इसे, आप उसको underline कर सकते हैं आप यहाँ पर उसका font style बदल सकते हैं सब कुछ यहाँ पर changes कर सकते हैं यहाँ पर font वगेरा apply कर सकते हैं यहाँ पर attachment option दिया है कि आप चाहते हैं फाइल भी अटेच करूँ एक particular build है वो यह अटेच हो रहा है यहाँ तो यह image भी उनको attach होके चले जाएगी, this is just example, right? याद रखिये, उसके बाद एक और option आ रहा है यहाँ पर insert link, यानि कि आप यहाँ पर link add कर सकते, link यानि कि ऐसे यह example ले लो कि आपको please click here to login and check your details, click here to login, मैंने ऐसा link दिया है, तो यहाँ पर इस इसले करके insert link पर जाओंगा, और insert link पर यहाँ पर मैं website की link डाल दूगा, मैं suppose अभी यह website की link डाल देता हूँ, कोई भी एक link ले लो, बागी example के लिए, और मैं से okay कर देता हूँ, right? click here to link, यह link भी यहाँ से आप insert कर सकते, आप यहाँ से insert emoji कर सकते, आपको लगता है कोई emoji insert करना है, कोई smile वाला, कोई कुछ भी ऐसा, या professional में तो ऐसा कुछ image insert नहीं करते है, हम लोग लेकिन करना है तो आप कर सकते, यहाँ पर दिखाए दे रहा है, आच चुका है, okay, उसके बाद आपको यहाँ पर आ रहा है insert files using drive, drive के अंदर अगर आपने कोई file अपलोड की Google drive में यह वाले drive में तो कुछ नहीं, आप यह भी हमने email तायर किया है, तो यहाँ से आप drive की file directly select कर सकते हैं, और यहाँ पर attach कर सकते हैं, drive की file, क्योंकि यहाँ पर email में अगर आप कोई file attach करने जाते हो, तो एक बात याद रखो, इस attachment से आप लगबग 25MB तक की file ही attach कर सकते हैं, उ और यहाँ से direct insert कर सकते हैं photo, अभी मैंने यह जो insert किया नहीं यहाँ एक attachment insert किया, लेकिन यह attach होके चला गया, मैं photo यहाँ पर रखना चाहता हूं, right, directly मैं insert करना चाहता हूं, तो मैं यहाँ पर click करूंगा, मेरे पास एक photo already, अभी हमने लिया था profile के लिए तो वह ही use करता हू उसके अलावा यहाँ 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 टॉगल confidential mode, यह अगर आप on करते हैं और confidential mode में क्या होता है कि यह mail को secure बनाते हो, यह mail expire हो जाएगा one week के अंदर, आपको लगता है one day के अंदर, आप जिसको भी बेजरो, एक दिन के अंदर अगर उसने नहीं चेकिया तो expired होगा, और उस एक तारीक को जाके open करने जाएगा, तो वह email delete हो जाएगा, मतलब यहाँ पर email रहेगा नहीं, expire in one day, यह confidential mode हमने on किया इसलिए, तो एक ही दिन के अंदर उसको कल के कल email देखना है, उसके बाद वह inbox में नहीं रहेगा, अगर हम SMS passcode रखते हैं तो SMS passcode आजाएगा particular उसको और वह passcode डालने के बाद ही, वह क्या कर सकता है, उस email को open कर सकता है, इस हमें passcode दिया जाता है इसके साथ, तो गूगल की तरफ से आगई, देखे, generated by Google, तो यहाँ पर आप सेव करते हैं और उसे send करते हैं, तो वह यहाँ पर basically email एक दिन के अंदर ही open कर पाएगा, यह देखे न नहीं बनाया है, तो manage signature में जाईए, और अपना खुद का एक signature तयार कीजिए, देखे, यहाँ पर जाकर signature आप तयार कर सकते हैं, जो आगे चल कर मैं आपको बताने आ लाओ tips में, okay, तो फिलाल यह सारी चीज़े होने के बाद, यहाँ पर आप इसे send कर सकते हैं, send भी दिया ह और यहाँ पर schedule भी दिया है, schedule and send, schedule and send मतलब आप एक particular time पर भेजना चाते है, कल सुबह, आपको लगता है कि कल सुबह आपीस आएगा, तभी यह email कल सुबह जाना चाहिए, या फिर afternoon में जाना चाहिए, Monday जाना चाहिए, या pick and date and time, यहाँ पर date and time भी pick कर सकते हैं, वो particular date and time जाएगा, अगर आप अभी send करते हो, तो यह अभी चला जाएगा, याद रखिए, और आप delete करना चाहते हैं, तो delete हो जाएगा, discard dropped, यह पर delete हो जाएगा, और अगर आप यहाँ इसे close कर देते हैं, अपने send भी नहीं है, close किया, तो यह drops में पढ़ाईए, देखिए, drops दिख से आप undo कर सकते हैं, send किया, और आपको लगा कि नहीं है, यह amount गलत डाला है, send किया, और आपको तुरंत याद आया, तो undo options पे यहाँ पे undo करो, यह undo हो जाएगा, और यह undo थोड़ी देर के लिए रएगा, 5 seconds के लिए, उसके बाद यह undo गाएब हो जाता है, फिर वो चला गय समझो, फिर undo नहीं कर सकते, एक बार गया तो गया, और यह undo का timing भी आप चेंज कर सकते हैं, जो आगे चलकर मैं tips में बताऊंगा Gmail के, don't worry, undo का timing भी आप 5 seconds से 30 seconds रख सकते हैं, तो इसमें बहुत सरी चीज़े जो tips में आपको बताने वाला हूँ, basically मैं आपको बस email send करना इसम आपको समझाएं, बाकी सारी चीज़े जो है आपको यह पर R&D करके देखने मिलेगी, मतलब email search कैसे करते हैं, यह आप खुद से search करके देख सकते हैं, यह चीज़े आपको मिलेगी, सीखने के लिए R&D करना तो आपको बहुत सारी चीज़े पता चली, email completely use करना आपको पता all settings, इस वाले options पर आपको क्लिक करना है, जैसे आप क्लिक करोगे धेर सारी settings Gmail के आप आएगी, जो कि आप एक एक करके चेक कर सकते हैं, और इसमें से कुछ important settings है, जो अभी मैं आपको बताने आपको बनाना सीख लिया, अब Gmail की कुछ important tips, जो आपको पता होनी चाहिए, आपक देखना होता है, आपके clients के लिए, आपके धेर सारे client की list या email list आपके पास है, और उन्हें आपको एक email बार बार भेजना है, तो आपको बार बार copy paste करना पड़ता है, तो यह सब करने के ज़रूत नहीं, आप templates create कर सकते हैं, Gmail के अंदर, और इन templates की मज़ से आपका काम fast कर स कैसे डाउनलोड होगा, learn more pro website की उपर, तो यहाँ पर इसका solution यह है, कि मुझे क्या करना पड़ता है, यह email में open करूंगा, फिर मैं यहाँ पर reply button क्लिक करके, यहाँ पर set up के download कैसे होगा, उसकी information पूरी की पूरी यहाँ पर, जहाँ पर मैंने type करके रखी, copy paste करूंगा, और सबसे पहले आप यहाँ पर जाएंगे, यह settings option जो दिखाए दे रहे हैं, right corner में, right, top right corner में, यहाँ पर आई जाईए, setting पर click करके see all settings पर click कीजिएगा, यहाँ पर click करने के बाद आपको बहुत सरे और भी tab मिलेंगे, जिसमें आपको जाना होगा, advance की उपर, look at here, advance, right, advance की उपर, आप click easy, तो मैं यहाँ पर click कर रहा हूँ, जैसे मैं click करूँगा, यहाँ पर धेर सरे और भी options आएंगे, जिसमें हमें इस पर ध्यान देना है, templates की उपर, templates को हम करेंगे, यहाँ पर enable, जो कि आपको दिखाए दे रहा है, मैं enable कर चुका हूँ, और यहाँ नीचे से आपको save changes करने पड़ेंगी, जो भी आप changes करते हो, यहाँ से आप save करोगे, save changes बटन पर मैं यहाँ पर click कर रहा हूँ, और दुबारा मैं अभी inbox में जाता हूँ, जिसको भी मुझे reply देना है, जैसी email को reply देना है था, मैं reply में जाओंगा, पहले, पहले इसे मैं यहाँ प options में, और templates में जाकर यहाँ पर save draft as a template करके option आपको मिल रहा है, यहाँ पर click करके save new template पर click कीजिए, and इसको क्या नाम देना है, वो आपके ऊपर है, तो यह मैं रखना चाहता हूँ, how do I get certificate नाम का reply है, या फिर RE करके रखेंगे, या फिर इस तरह से, तो आप जो भी रखना पर मैं जाता हूँ, उसे open करता हूँ, और reply button पर जाता हूँ, तो यहाँ पर मुझे face से दुबारा पेश करने के ज़रूरत नहीं, यहाँ पर मैं जाओंगा, templates मुझे directly, how do I get certificate नाम का template मिलेगा, जैसे मैं इस पर click करूँगा, यह देखिए, यह यहाँ पर पुरा load होगा, यहाँ से मैं send button पर click कर सकता हूँ, बार बार मुझे copy और paste करना ज़रूरी नहीं है, या फिर मैं इस template को delete करना चाहता हूँ, या कुछ नया save करना चाहता हूँ, यहाँ पर सारे options आपको मिल जाते हैं, तो इस तरह से आप template add कर सकते हैं, delete भी कर सकते हैं, और template का use क्या होता ह आपको अभी समझाओगा, tips number two, यह भी interesting tips है, इसमें मैं आपको बताओ कि अगर आपको कल सुबह office में late आना है, और आपको लगता है कि यार सुबह 9 बज़े एक client को mail जाना चाहिए, तो आप इसे schedule करके रख सकते है, Gmail के schedule feature से, जिहाँ Gmail में कोई भी email आप schedule करके रख सकते है जो time पे आपने schedule किया, उस time पे वो email उस particular client की email पे send हो जाएगा automatically आपने अगर schedule करके रखा है, तो यह schedule option आपको तभी भी use हो सकता है, जब आपका client suppose दूसरे देश में आने की अमेरिका में है, तो अमेरिका में आपको उनके morning में email भेजना है, तो आप यहाँ से आज शाम को schedule करके रखोगे, उनका जो morning जब होगा तो उनको email automatically हीट होगा, अगर अपने time प्रॉपरली schedule करके रखाया, तो यह schedule कैसे यूज़ करना है, practically ज़रा screen की उपर मैं आपको दिखाता हूँ, तो मुझे बेजना है, एक specific email, specific date or time पे, तो मैंने यहाँ पे compose बटन पे अलरी क्लिक किया है, compose बटन पे क्लिक करके मैंने email भी लिख दिया, email address, subject और कुछ यहाँ पे email के अंदर content डाल दिये, अब मैं यहाँ पे send बटन पे नहीं क्लिक करूँगा, क्योंकि मुझे यह बेज send नाम का एक option आपको मिल जाएगा, इसकी उपर आप क्लिक कीजिए, जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे कुछ predefined time वो दे देगा, भई मैंने last कभी schedule किया था, वो भी दिखाए दे रहा है, this morning, this afternoon, Monday morning, कब आपको करना है, right, so pick date and time में जाकर आप खुद customize date और time select कर सकते हैं, जैसे मुझे साथ तारिक को साथ चार एम को भीजना है, या फिर कुछ और अलग timing भीजना है, तो यहाँ पे मैं time भी select कर सकता हूँ, type कर सकता हूँ, basically, तो यहाँ पे अलग अलग date दी है, और आप schedule same button पे click करते ही, यहाँ पे schedule हो जाएगा, यह देखे, view message button आ रहा है, यहा और इसे आपको cancel कर देना है, तो यहाँ पे cancel same button है, यहाँ से आप cancel भी कर सकते हैं, इस तरह से email आप schedule कर सकते हैं, दोस्तों, आपको एक important email भीजना है, और अपने email proper लिखा है, आपने check भी किया, कि proper है, सब कुछ proper है, और आपने same button पे click किया, और तभी आपको पता चला कि नहीं नहीं, एक spelling mistake हो गई, या कुछ तो गलत है उसमें, या कुछ add करना रह गया है, तो अभी आप सोच रहे हैं, मैंने तो email send कर दिया, तो मैं आपको कहूंगा, don't worry, अपने अगर send button पे click किया है, तो email को आप undo भी कर सकते हैं, यहाँ यहाँ पे भी undo पंडू होता है, यह यहाँ पे भी undo कर सकते हैं, जो भी भी भीजी गई चीज़े उसे आप undo कर सकते हैं, और वापिस आपने inbox में उसे ले सकते हैं, मतलब वापिस उस email को ले सकते हैं, कैसे लेना है, अगर आप नहीं जानते हैं, तो practically मैं आपको दिखाता हूँ, undo email कैसे करते है, Gmail का यह best feature, यहाँ पे देखिए, left bottom corner में आपको एक undo button आ रहा है, undo button यहाँ पे आपको एक undo बटन आ रहा है, undo button यहाँ पे आपको एक undo बटन पे क्लिक करोगे, यह mail उसके inbox में नहीं जाएगा, राइट, आपके inbox में दुबारा वापीस आ जाएगा, undo button यहाँ पे भी undo दिया गया है, basically यहाँ पे मेरा yen रहे गया था, मैं इसे correct करूँगा और फिर यहाँ पे send button पे क्लिक करूँगा, जैसे मैं send button पे जब कभी भी क्लिक करूँगा, तो यहाँ पे left bottom corner में आपको एक undo button मिलेगा दोस्तों, तो इससे आप email undo कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे यह button, यह जो option है, basically undo का यह मेरे पास ज्यादा seconds रुक रहा है, आपके पास पांच seconds ही रुकेगा, क्योंकि यह default पांच seconds ही रहता है, जीमेल आपको 5 seconds ही अलाओ करता है, अभी दिखिये, अभी तक है मेरे पास यह, तो यहाँ पे मैं undo करूँगा, तो यह दूबारा यहाँ पे आ जाएगा, तो यह एक लिए सामने मिल जाएगा, यह देखिए, फोकुस कर दो, undo send, मैंने इसे रखा है 30 seconds, आप इसे 5 seconds, default भी रख सकते हैं, यह default 5 seconds ही रहता है, तो आप यहाँ पे चाहिए, तो बड़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, max अपको 30 दिया है, minimum आपको फाइदिया है, तो जैसे भी आप रखना चाहते हैं, undo send, यहाँ पे रखिए, और फिर यहाँ पे नीचे आकर, save button पे click करना ना भूलिए, save changes, जैसे आप इसे save करोगे, यह changes, फिट में आएगा, और इसका क्या use है, मैंने आपको बता दिया, tips no.4 में मैं आपको बताओ, कि Gmail पे आपका ज्यादा काम है, तो आपको Gmail का dark theme on करना चाहिए, जिससे आप Gmail पे अगर घंटों भी काम कर रहे हैं, तो आपके आखों पे effect नहीं आएगा ज्यादा, तो dark theme कैसे activate करना है, चलिए practically देखते हैं, तो आपका Gmail पे बहुत काम होता है, तो आप dark theme कैसे apply करेंगे, यहाँ पे देखिए, setting में, दोबार आपको यह setting में आना है, setting में click करके, यहाँ पे see all settings करके option मिलेगा, see all settings में पे अप click करोगे, तो आपको themes करके last में एक option मिलेगा, यह देखिए, themes, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, set theme पे आपको क्लिक करना होगा, right, सारे options सामने सामने आपको मिल जाते हैं, और जैसे इस पे क्लिक करोगे, नीचे आप scroll करोगे, तो यहाँ पे आपको dark theme करके option मिल जाएगा, यह देखिए, यह default theme है आपका left side में, और यह dark theme प अभी डाउन हो जाते हैं, तो ऐसे में आपको पुरानी email से अगर रीड करने, तो आप Gmail को offline mode में भी इस्तमाल कर सकते हैं, जी हाँ, जो पुरानी email है, आप उसे offline में भी देख सकते हैं, कैसे देखना है, Gmail के अंदर देखते हैं, स्क्रीन के पर, तो भाई अभी आपके पस internet नहीं हो सकता है, कभी-कभी आपको लगता है, तो भी आपके पास जो email आचुके है, उनको आप access कर पाए, जो नए है वो तो नहीं आएंगे, आपको उसे internet कर निट होगा तभी आएंगे, लेकिन जो अभी email आपके पास है, पड़े हुए, ये स सारे के सारे आप access कर पाएंगे, उसके लिए करना क्या है, आपको यहाँ पे settings में दुबारा चले जाना है, settings में आना है, यहाँ पे see all settings options आपको मिल जाता है, यहाँ पे click कीजिए, see all settings के अंदर offline करके option मिलेगा, themes के बैजुमी, यह देखिए, यहाँ पे offline button पे मैं क्लिक कर साथ ही में बताएगा कि कितने दिन के मेल आपको रखने है, last 30 days के रखने है, last 90 days के, last 7 days के, यहाँ पे चूज कर सकते है, according to your requirement, आप यहाँ पे चूज कीजिए, साथ में आप attachment भी चाहते है, क्या मतलब उस email में अगर किसी ने फाइल भीजिए तो वो भी साथ में download होगी, क चाहते हैं तो यह चेक कीजिए नहीं चाहते हैं तो uncheck कीजिए, इस तरह से, और यह आप एक और interesting option दिया है, कि अगर आप इस computer से email से logout करते हैं, तो आपका वो data offline computer में रखना है या नहीं रखना है, keep offline data on my computer, remove offline data, जब आप logout करोगे तो यह data भी remove करेगा, यह security reports की वज़े स रखा गया है, तो यह आप जैसे सब कुछ setting करोगे, save button पर click करते ही, यह save हो जाएगा, setting लेकिन आपको email access करना रहेगा next time, internet नहीं है, तो आपको बस यह address type करना रहेगा, उपर देखिए, mail.google.com, यह type करके आप internet बंद रहेगा, तो भी आप आपकी email को access कर सकते हैं, यह setting अ तो आप Gmail में भी keyboard का इस्तमाल कर सकते हैं, और keyboard की shortcut keys use कर सकते हैं, और keyboard की shortcut keys, email में कैसे enable करना, इसे मैं practically दिखाऊंगा, लेकिन एक important information मैं बताऊंगा, कि recently मैंने keyboard की उपर एक complete video बनाया था, जहाँ पर keyboard की A to Z shortcut keys मैंने explain की थी, 104 keys का क्या use होता है, practically हरे key को मैंने दबा-दब बाखे बताया था, तो उसका video उपर आई बटन पर आपको मिल जाएगा, या पर दिस्क्रिप्शन में भी मैंने link दी है आपके लिए, कि keyboard की सारी keys हम कैसे इस्तमाल करते हैं, फिलाल तो हम Gmail के अंदर keyboard shortcuts कैसे enable करेंगी, यह practical screen पर देखते हैं, तो Gmail में fast काम करना है, तो इसके लिए क्या shortcut की है, undo के लिए, redo के लिए, क्या है, previous phone के लिए, next phone के लिए, बहुत सारी shortcut keys यह आपको दिखाई दे रहे है, और यह सारी shortcut keys यह आपे by default enabled रहती है, उसके अलावा और advanced shortcut keys अगर आपको चाहिए, तो यहापे आपको दिखाई दे रहा है नीचे एक enable button जिस बूलिएगा नहीं कीबोर्ड से एक्सेस करने के लिए पहले ये शॉटकट कीज तो आपको देखनी पड़ेगी ना तीप्स नमर सेवल में मैं आपको बताओ कि अगर आपके बाद जीमेल में बहुत सारे अन्रीड एमेल से और अब ये आपको सब को पर रीड़ करने एक-एक करके तो एक-एक ओपन करोगे पिर बैक करोगे टाइम जाएगा तो आप रीडिंग पेन ऊपन कर लो कैसे करना है देखते स्क्रीन के पर तो दोस्तो अगर मुझे fast email पढ़ने हैं जैसे मैं ये email पढ़ना चाहता हूँ जो भी email मैं open करता हूँ तो ये open करने के बाद ये पढ़ लिया मैंने तो मुझे यहाँ पर back button पर click करना पढ़ रहा है नेक्स्ट email पढ़ने के लिए तो ऐसे एक एक करके मुझे back button पर दुबारा click करना पढ़ेगा इससे अच्छा अगर मैं reading pane on कर लूँ तो reading pane यहाँ पर right side में आ जाता है इन बॉक्स में जब आप click करोगे तो यहाँ पर नीचे एक option मिल जाता है आपको enable reading pane यह options को आप चेक कीजिए यह आपको पूछेगा कि आपको right inbox रखना है below inbox रखना है reading pane directly default ही on हो जाएगा लेकिन मैं no split रख देता हूँ और save changes button पर click कर देता हूँ अब मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर मुझे reading pane का option चाहिए था अब देखिए reading pane का option आ चुका है जैसे मैं इस पर click करूंगा तो यह reading pane right side में आ चुका है अब जो भी email मुझे पढ़ना है मैं ऐसे quickly उस email के अंदर के content देख सकता हूँ एक जलक मार सकता हूँ इस तरह से मैं click करके इन emails को यहाँ पर चेक कर सकता हूँ reading pane की मदद से reading pane आप यहाँ पर click करके on off कर सकते दोस्तों tips no.8 में मैं आपको बताओ कि आपके email को आपको customize करना है थोड़ा सा user friendly बनाना है email id आप बना सकते है Gmail के अंदर user friendly email id मतलब जो existing email id उसे थोड़ा सा customize भी कर सकते है उसमें कुछ चीज़ा add भी कर सकते है कैसे देखते है screen के पर तो Gmail में email भी customize कर सकते है किस तरह से मैं आपको दिखा तो यहाँ पर आपको email id दिखाई दे रहा है learn more 7020 और मैं क्या करना चाहता हूँ यह पढ़ने के लिए थोड़ा सा difficult लग रहा है तो मैं learn के आगे dot add कर रहा हूँ more के आगे भी dot add कर रहा हूँ तो इससे क्या होगा इससे यह email id पढ़ने के लिए easy होगा और यह valid email id रहेगा क्योंकि email यह यह dot skip कर देता है यह email id वही है learn more 7020 बस मैंने यहाँ पढ़ने के लिए आसान हो इसलिए मैंने क्या किया इसमें dot add कर दिया है यह फिर इस email id में कुछ आप इस तरह से भी कर सकते हैं जैसे यह dot मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं plus add करके जैसे यह मेरा email है तो मैं मेरा नाम भी आगे add करना चाहता हूँ तो plus के बाद के जो भी characters आप add कर रहे हो यहाँ पे तो यह characters यहाँ पर ignore हो रहे हैं याद रखिए plus के बाद के characters plus और plus के बाद के characters सारे ignore हो जाते हैं यह email ID वही है learn more 7020 लेकिन plus के बाद आपने लिखे होए character ignore हो जाते हैं जैसे example के लिए मैं क्या करता हूँ इमेल के उपर एक email send करके देखता हूँ यह email है basically और copy paste कर देता हूँ मैं इसे और यहाँ पर मैं hello subject क्लिक देता हूँ देखते हैं यह email आ रहे की नहीं आ रहे send button पर मैं क्लिक करता हूँ तो जैसी यहाँ पर मैं inbox में आके देखूँँगा तो यहाँ पर आप देख सकते ही वह email आ चुका है और मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर email देख सकते हैं दोनों के दोनों email वह एक email मैंने डाला था दोनों को भी तो यहाँ पर वह चेक कर सकते हैं यह email यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं और email भी आ रहा है, मतलब वो valid email id यहाँ पर consider किया जा रहा है Gmail की तरब से, आप dot add करोगे तो भी, तो इस तरह से email id आप customize कर सकते हैं, यह filter के लिए भी easy होगा, अगर मुझे core space related email filter करने तो मैं filter भी लगा सकता हूँ, यहाँ पर filter लगा कि उस particular plus की बात का जो नाम add किया है, उससे भी filter किया चाह सकते है, तो यह इसका benefit होता है basically अगर आप customize email करना चाहते हैं, तो इसका इस्तमाल कर सकते हैं, Gmail की inbox में जितने भी email आते हैं, हम उन्हें क्या करते हैं star करके, IMP करके, record करके रखते हैं, लेकिन इस star को भी अलग-अलग color में आप वहाँ पर highlight कर सकते हैं क्या आपको पता है, नहीं पता है, तो multiple star के इसा highlight करने मैं आपको screen पर दिखाता हूँ तो अभी हम star से messages organize कर सकते हैं, usually हम क्या करते हैं, यहाँ पर click करके single, यह ही एक ही star देते हो, दुबारा क्लिक करेंगे तो यह uncheck हो जाता है, यह दिखिए, click क्या, check, uncheck, यह होता है star यहाँ पर, right, star आ जाता है यहाँ पर, but मुझे क्या करने multiple star चाहिए, तो मैं यहाँ पर settings में जाओंगा, उपर देखिए, यहाँ पर settings option दिखाए दे रहा है, फिसे settings में जाएंगे, see all settings में जाएंगे, और इसके अंदर नीचे scroll करके, यहाँ पर आपको मिल जाएगा, यह option stars का, यह दिखिए, star में आपको कितने star चाहिए, आप एक-एक star को click करके, ड्रॉप करके, उपर रख सकते हैं, या फिर four star direct click करोगे, तो यह default आएगा, all star करेंगे, तो पूरे पूरे star आजाएंगे, जितने star आप रखना चाहते हैं, यहाँ पर रख सकते हैं, यह दिखिए, star आ चुका है, अब मैंने इसे क्या कर दिया, save changes, अब मैं inbox में दुबारा जाओंगा, और inbox में यहाँ पर पहले click करूँगा, फिजे click करूँगा, फिजे click करूँगा, फिजे click करूँगा, यह दिखिए, पहले click करूँगा, तो यह default star आ रहा है, फिर एक बार click करके, और एक बार click करूँगा, यह blue आएगा, फिर और एक बार click करेंगे, तो आगे green tick वाला आ जाएगा, इस तरह से आप अलग-अलग star को यहाँ पे लगा सकते हैं, अलग-अलग mark यहाँ पे लगा सकते हैं, और यह सारी चीज़े आपको जब star पे आप क्लिक करोगे, आप सारी email यहाँ पे दिखाई देंगे एक साथ, दिखाई दे रहा है, जितने आपने email को star किया है, वो email यहाँ पे आपको दिखाई देंगे, इंट्रेस्टिंग है, यह भी चेक कीजिएगा जरूर, भई एक professional email लिखना है तो आपको email में signature ऐड़ करना आना चाहिए, और signature आप multiple भी ऐड़ कर सकते हैं, जिया दूस्तों, यह email का interesting features है, जरूर देख लेना, practically दिखा देता हूँ, मैं अभी तो आपको professional email लिखना है, तो भई signature तो आयर करना होगा, और multiple signature वोगरा कैसा आयर करते हैं, आइए देखते हैं, यहाँ पे आपको settings में आना है, settings में आने के बाद see all settings में क्लिक किजिए, तो यहाँ पे नीचे general में ही याद रखिए, general में नीचे scroll कर लेना है, और आपको यहाँ पे options मिल जाएगा, signature का यह देखिए, और create new आ रहा है क्योंकि हम पहली बार इसे इसे इस्तमाल कर रहे हैं, create new पे क्लिक करेंगे, signature का एक नाम देदेंगे, आपको जो भी नाम देना है, जैसे मैं यहाँ पे नाम देना चाहूंगा, learn more pro, okay, so create button पे क्लिक कर रहा हूँ, और उसके बाद यहाँ पे आपको signature details एड़ करनी है, बही, suppose आप एड़ कर रहे हैं, जैसे मेरा signature में बना रहा हूँ, तो अपना नाम एड़ कीजिए, company का नाम एड़ कीजिए, आपका designation भी एड़ कीजिए, यहाँ पे designation एड़ कर सकते हैं, आपके contact details एड़ कीजिए, mobile number और और आप यहाँ पे लोगों भी एड़ करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखिए, insert image करके option आ रहा है, यहाँ पे click करके insert image पे click कीजिए, और यहाँ पे आपके पास वह पूछ रहा है कि भई, आपके इस folder में ही हैं या फिर upload, right, मतलब आपके पास drive में ही images हैं या फिर upload करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से upload कर सकते हैं, यहाँ पे फिलाल course pay का logo add कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ओ logo आ चुका है, and you can manage the size also, यहाँ पे दिखिए large medium small size में यहाँ पे रख देता हूँ इसका, तो यहाँ पे आप logo भी add कर सकते हैं, इसको चाहिए तो आप bold करके रख सकते हैं थोड़ा सा, इसमें अलग-लग formatting आप adjust कर सकते हैं, यहाँ पे align भी adjust कर सकते हैं, center में चाहिए, left में चाहिए, यह सारी चीज़ें यहाँ पे हैं दी गई हैं, आप font भी बदलना चाहते हैं तो font भी बदल सकते हैं, तो यह चीज़ें यहाँ पे करके, जनरल के अंदर ही नीचे आप स्क्रोल करोगे, और एक signature क्रेट करने के लिए option मिल रहा है, create new पे क्लिक कीज़ें, दुबारा signature आप किसका बना रहा हूँ, अभी मैं इस बार बना रहा हूँ, यह अपना नया brand है, जल्दी launch हो रहा है, कोर्स पे, तो यहाँ पे मैंने इसके लिए signature बनाना चाहा है, तो इसमें मैं नाम देता हूँ, suppose मैंने नाम दिया हमारे manager साब का बुशन बेरे, ओके, सो बुशन बेरे, यहाँ पे नाम दे दिया, then coursepay.com वेबसाइट का अडरेस होगेरा, और manager वगर आप लिख सकते हैं यहाँ पे, इस तरह से मैंने इसे लिख दिया, right, अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, again formatting वगरा करनी है, तो again select this and यहाँ पे bold करो, इसमें भी image वगरा add कर सकते हैं और इसे भी आप save कर सकते हैं, अभी signature का use कैसे करेंगे हम, तो यहाँ पे मैं जब compose button पे क्लिक करूंगा तो नीचे यहाँ पे दिखाए देगा signature का option, insert signature, right, insert signature पे क्लिक करके आप यहाँ पे no signature दिखाए दे रहा है, close page का रखना चाहते है, learn more, pro का रखना चाहते हैं, आप जिसका भी signature रखना चाहते हैं, आप यहाँ पे click कीजिए, देखिए ओ signature यहाँ पे properly add हो रहा है, यहाँ से भी आप manage signature में जा सकते हैं directly, और manage signature में जाकर नीचे दिखिए, manage signature पे जाकर यहाँ पे select करके, जो भी signature आप यहाँ पे edit करना चाहते हैं, अप edit कर सकते हैं, और साथी में यहाँ पे आपको यह signature नए email के लिए default set करना है, तो कुन सा set करना है, मतलब कोई नया user है, तो उसको यह signature चला जाए, और जो पुराना user है, उसके लिए यह signature रहे है, पुरा नए user मतलब जो पुरा अमारे पास पहले से उसका mail आया है, तो उसको automatically reply में यह वाला signature चला जाए, यह वाला signature नए user के लिए जाए, तो यह आप यहाँ से set कर सकते हैं, तो उसके बाद यह set करने के बाद आपको यह save जरूर करना पड़ेगा, save changes करने के बाद जब मैं compose पर क्लिक करूँगा इस बार देखिए, यह signature by default आ जाएगा, क्योंकि मैंने नए email के लिए यहाँ पर set किया है, और जब मैं किसी भी email के reply पर क्लिक करूँगा, तो यहाँ पर जो reply के अंदर signature आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करके देखिए, यह बूशन का आ रहा है, मतलब यह course पर वाला signature आ रहा है, यहाँ पर spelling मैंने घलत लिख दिए, यहाँ पर e रहे गया, यहाँ पर add करके मतलब नहीं हो, signature में जाकर edit करना पड़ेगा आपको, तो basically आपको करना क्या है, समझ मैं होगा कि signature आप multiple कैसे apply कर सकते, उन्हें particular कैसे set कर सकते, कैसे हम signature में images वगर add कर सकते, यह सारी चीज़े मैंने आपको बताए, थोड़ासा pro level पे signature यूज़ करना भी आप समझ गए होंगे दोस्तो, यह थी tips no.10, अब बढ़ेंगे आकरी tips की उपर tips no.11 की तरफ, अगर आप vacation पे जाते हो और आपको लगता है कि मैं vacation पे जाने के पाद, जितने भी email आते हैं उन्हें automatic reply जाए, तो autoresponder इस email का feature आप इस्तमाल कर सकते हैं, जिससे कि जो mail आ रहे हैं उनको आप respond करोगी कि मैं चुट्टी पे हूँ, मैं Monday को आके reply दूँगा यह है, वो है, वो है, autoresponder कैसे करना है practically देखते हैं स्क्रीन के उपाँ, तो भई आप गए हो चुट्टी पे और आपको करना है यहाँ पे अभी आपकी email पे auto reply मतलब vacation responder चुट्टी पे जाने के बाद, तो settings में जाओ और see all settings में जाओ, वही general में आपको नीचे scroll करना है और आपको एक option मिलेगा vacation responder, यहाँ पे नीचे दिखे vacation responder आ चुका है मैं इसे zoom करता हूँ दिखाता हूँ, vacation responder में आप जैसे यहाँ पे on button पे click करोगे तो पूछ रहा है कि कब से जा रहे हो चुट्टी पे डाल दो, मैं नो तारिक से जा रहा हूँ, first day, नो तारिक, last day अगर आप नहीं mention करना चाहते हैं तो आपको manually vacation responder बंद करना पड़ेगा जब आप वापीस आओगे gmail पे login करोगे तो और last day भी आपका fix है तो आप यहाँ पे last day भी decide कर सकते हैं, यहाँ पे subject डाल सकते हैं कि वही आप few days लगे ऐसा कुछ भी आप लिखो और यहाँ पे save कर दो, right? And यहाँ पे भी है, एक option, only send a response to people in my contacts, उनको ही भेजो, जो मेरे contacts में है, मतलब जो already save है, जिनके email मेरे contact में add है, उनको यह reply चाहेगा, और नए वालों को नहीं जाएगा, लेकिन सब को जाना है, मतलब सब को email डाल देगा इसमें, तो उसको auto reply चला जाएगा, कि मैं चुटी पे हूँ, इस particular date पे मैं आऊँगा, और आप कुछ और भी उसमें details add कर सकते, किसी का number वगरा भी दे सकते, contact के लिए, अगर आप चाहते हैं, तो see all settings में जाकर आपको फिर से यहाँ पे आकर, जैसे आप चु आपकेशन डिस्पोंडर यूज का सकते हैं, दोस्तों, तो यहाँ पे च्रोम के शॉटकट बताने के लिए, अब यहाँ पे मैं दिखा तो, पेला शॉटकट बताने के लिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे लन्मोर इंडिया.in की जग कुछ और सर्च किया है, जैसे मैं कर रहा हो, अलग सा, कुछ भी सर्च कर रहा हो, तो इसके पहले, जो वेबसाइट अल्री विजिट थी, वो मुझे यहाँ पे मिलेगी, मैं यहाँ पे बैक बटन पे क्लिक करूंगा तो, लेकिन मैं कीबोर्ड से करना चाहता हूँ यह, बैक बटन नहीं करना चाहता हो, कीबड पे Alt और Left arrow दबाउंगा, अल्ट और Right arrow दबाउंगा तो फिर से यही बाइगा, Learn More Pro जो मैंने सर्च किया था। और Alt, Left arrow दबाउंगा तो यह देखिये, पीछे में चला जाओंगा, तो Alt, Left और Right से आप ऐसे जो वेक और आप फॉरवड pagan पेजू अबने विजिट किये तो मैं F11 button press करूंगा F11 यह दिखिये अब यहापे कुछ भी नहीं दिखा दे रहा है पूरा full screen में दिखा दे रहा है full screen क्लोज करने के लिए दुबार आप F11 प्रेस कीजिए F11 F11 इस तरह से full screen आप हटा सकते हैं okay उसके अलावा मुझे कोई particular part में zoom करना है मुझे यहापे zoom करना है जैसे कुछ भी तो मैं control plus button दबाओंगा यह दिखिये control plus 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 यह zoom हो रहा है right browser में zooming आप इस तरह से बढ़ा सकते control minus से zoom out कर सकते यह दिखिये zoom out okay तो यह banner zoom out नहीं हो लेकिन बाकी options आप देख सकते हैं पूरा पूरा zoom out हो चुका है और मैं control zero press करूंगा तो यह hundred percentage आजाएगा control plus से zoom in हो जाएगा chrome में अगर आप zoom करना चाहते तो control plus zoom out करना चाहते तो control और minus button दबाते चाहो keyboard पे और अगर control zero आप प्रेस करते हो मैं directly fit in window हो जाएगा जितना normal zooming रहता है hundred percentage उसमें आप यहाँ पे load होगे right उसके बाद यससे आप यहाँ पे देखोगे कि मेरे पास एक, दो, तीन, चार टैब में open है यहाँ और भी टैब में open करूंगा तो मुझे इन टैब की बीच में switch होना है मैं mouse से तो हो सकता हूँ लेकिन मुझे keyboard से करना है switching तो कैसे control page up, page up, page up, page up, page up दिखा दे रहे control page down आप आगे जाओगे control page up से ऐसा पीछा होगे control page up और page down आप याद रखना है दूसरा है कि एक number का tab अपको open करना है तो control one, दो number का है तो control two मुझे भी direct 3 number पे जाना है तो मैं page up, page down नहीं करूंगा control three directly 3 number page पे आजाओगा control four directly 4 number page पे पे जाओगा control one directly एक number page पे आजाओगा तो इस तरह से आप control button प्रेस करके control one two three कोई भी टैब में जा सकते जो भी टैब यहाप अपने open रखे ना उपर उन टैब में आप switch होने के लिए control one two three प्रेस कर सकते या control page up और page down कर सकते या इसके अलावा keyboard पे आप control और tab बड़म प्रेस टैब control shift प्रेस करना है और tab बड़म प्रेस करना है तो control page up page down करो control shift टैब करो या control टैब करो या फिर control one two three four ऐसे आप करो जितने भी आपके या पे टैब ओपन है उसके अंदर switch होने के लिए okay उसके बाद या पे मुझे history अगर delete करनी है तो control h बड़म में प्रेस करूँगा और या पे जाके history delete करूँगा यह मैंने आपको पहले भी पता है starting में की history होता क्या basically और मुझे browsing data पूरा delete करना है खले history नहीं है तो मैं control shift और delete की प्रेस करूँगा जिससे clear browsing data करके एक window है control shift delete याद रखिये control shift delete keyboard पे अगर आप प्रेस करते हो तो यह clear browsing data जिसमें cookies, browsing, histories वग पेर कर सकते हैं उसके अलावा मुझे यह bookmark hide and show करना है यह जो दिख रहा है तो control shift B से hide or show होता है यह तो मैंने पहले भी बताए आपको लेकिन इस bookmark में अगर कुछ चीज एड करनी है जैसे कि यहाँ पर यह जो search किया हुआ यह एड करना है यह तो बहुत बड़ा है यह यह एड कहाँ पर हुआ यह तो नहीं दिख रहा है यह एड यह पर होता है यह दिखिए यह पर डहर सरी चीज़े यह पर पहले से bookmark में यह दिखिए ना लाश में आपको learn more shots एड होते दिखाए दे रहा है चुल एक और आपको दिखाता हूँ यह learn more pro all courses इसको मैं सेलेक कर लाँ इस टैब मैं आ चुका हूँ, ctrl-D button मैं फ्रेस करता हूँ यह पर मैं done करता हूँ यह पर जोभी नाम में रखना चाहता हूँ देखिए यह नाम रोखंगा और done button मैं click करूँ करूँगा यह पर मैं enter button फ्रेस करूँगा तो भी चले गा keyboard पर, अगर आपको करना है तो उसके बाद आपको यह पे इन options पे जाना है और नीचे दिखिए यह पे एड़ हो चुका है दिखाए दे रहे हैं ओके तो इस तरह से आप इसे एड़ कर सकते हैं आपके bookmark में control D button से bookmark में आपने जो visit page किया है जो भी tab आपका open है उसे add कर सकते हैं और अगर आपको लगता है कि आप रिमू करना है जो एड़ किया हुआ तो आपको ctrl shift o प्रेस करना होगा ctrl shift o से bookmark manager आता है और यहाप जहिए जिसको भी रिमू करना है यहां से आप अप अप अपने आपको यह जा कि इसे डिलीट कर दूँगा जिसमें आप जो चीज़ें कर सकते हैं उसके बाद आपने यहां पर कुछ डाउनलोड किया है तो डाउनलोड में जाने के लिए ctrl j बटन प्रेस कीजिए यहाप अपने जो जो डाउनलोड किया यह देखिये मैं नेडेस डाउनलोड किया था मैंने एपईज अब्द इमेज डाउनलोड की थी वो डाउनलोड फोलडर में दिखाएगा आपको जो अपने डाउनलोड किया है इन तो डबाऊंगा कोईभी तप में मैं इसमें जाता हूं, मैं यहाँ पर अभी डबाता हूं, तो यह Search on Google आता है, दीए, Google पर क्या सर्च करना चाहते है, Google पर मैं सर्च करना चाहता हूं, रियल टुटूरियल देखते है रियल टुटूरियल के बारे में क्या आता है रियल टूटूरियल ओके उसके वीडियो जार है राइट तो आपको दिखाए दे रहा है Ctrl K बटन प्रेस करने से Google पे डारेक्ली सर्च होता है Ctrl K याद रखिए या Ctrl E बटन आप प्रेस करते हो तो यह देखिए Search on Google पे सर्च होगा यह डारेक्ली Ctrl K या Ctrl E याद रखिए आपको Google विजिट करो फिर सर्च करो करने के जरू होता नहीं Ctrl K दबाओ जो भी टैब में आपो डारेक्ली Google सर्च में जाओगे और आपको कोई वेबसाइट विजिट करने तो आपको यह पे क्लिक करना पड़ता है तो आप क्लिक करोगे फिर वेबसाइट का नाम लिखोगे तो आप Ctrl L बटन दबादो डारेक्ली आप आड्रेस बार में जाओगे दिखिए ठीक है यहां तक तो आपको बता चला अब यहां पर सपोज यह न्यू टैब में क्लोज कर दिता हूँ यहां पर एक नई वेबसाइट मुझे उपन करनी है लेकिन यहां पर मुझे प्लस पर क्लिक करना पड़ता है ने टैब में जाने के लिए तो मैं Ctrl T बटन दबा दूंगा ने टैब में जाने के लिए क्या बात है Ctrl T से ने टैब आता है Ctrl W से यह लोज होता है यह भी क्लोज करना है Ctrl W जो जो टैब अभी आपर उपन है selected Ctrl W से लोज होगा और आपने क्लोज कर दिया आपको reopen करना है तो Ctrl Shift T बटन दबाईए Ctrl Shift T यह मैंने पहले भी बता है अगर आप से गलती से कोई भी टैब क्लोज हो जाता है तो डोंट वरी राइट अब Ctrl Shift T बटन दबाईए इसे ऐसा reopen कर सकते है Ctrl Shift T याद रखिए Ctrl T से ने टैब आता है Ctrl W से close होता है Ctrl W से close किया Ctrl Shift T से reopen वही close टैब clear है आपको यहां तक तो clear हो चुका है चलो ठीक है अब उसके बाद की जो shortcut की है जैसे कि Ctrl T से यहाँ पे टैब open होता है Ctrl N से नया open होगा window यह देखिए browser के एक नया window open हो रहा है यह पीछे हमारे टैब चलो है एक नया browser का window open हो रहा है वहाँ पे एक new window आ चुका है राइट इस तरह से आप नया window open कर सकते और यहाँ पे नया पूरा window close कितने भी टैब open रहने तो उसमें पूरा close हो जाएगा राइट तो पूरा Chrome browser अगर close करना है तो Ctrl Shift W प्रेस कर सकते है Alt Tap 4 भी कर सकते है तो आगे की shortcut की है अगर यहाँ पे मैंने कुछ Google पे search किया और यह search मैं चाहता open करना लेकिन मैं इस टैब में open नहीं करना चाहता हूँ अलग सा open करना चाहता हूँ ने टैब में तो मैं इसके उपर mouse लाँगा और Ctrl बटम प्रेस करके click कर दूँगा यह दिखिए यह ने टैब में open हो रहा है राइट ने टैब में आपको यह पे दिखाई दे रहा है कैसे open हो रहा है तो Ctrl प्लस क्लिक करेंगे तो ने टैब में open होता है basically और अगर आपने यहाँ पे कुछ तो यह सारे Chrome browser के अलगलग shortcut है जो मैं आपको बता है यूजफूल shortcut मैं आपको बता है तो इनका इस्तमाल जरूर कीज़ी है तो दोस्तो अब हम जाने वाले useful website के बारे में जो website से आपको कुछ न कुछ फ्री content मिलेंगे या जहां पे आप कुछ न कुछ फ्री में चीज़े कर सकते हैं जो website student, teacher या professional को पता होनी चाहिए वो website मैं आपको एक और करने वाला हूँ तो यह website पर आपको मिलता है टाइपिंग ट्यूटर, टाइपिंग टेस्ट और लर्न सेक्शन में मिल रहा है जहां पर अगर आप क्लिक करोगे तो लर्न सेक्शन में आपको यह बताएगा कि भाई कीबोर की फिंगर्स कैसे रहनी चाहिए मैं कंप्यूटर कीबोर की यह पर प्रैक्टीज भी कर सकते हैं आप यह पर टाइपिंग टेस्ट अटेंड करके सर्ट अपिक इपा सकते हैं यह पर देख सकते हैं तो इस website को जरूर चेकीजिएगा अब बढ़ते हैं website 2 की तरफ दोस्तों बहुत सारे लोग ग्राफिक लवर रहते हैं उनके लिए खास website है जिसका नाम है Vector.com इस website में फ्री में ग्राफिक्स क्रिएट कर सकते हैं अगर आपकी पस को रोल्रो सॉप्ट्वेर नहीं है तो डोंट वरी यह सॉप्ट्वेर आपको बहुत अच्छे अच्छे अच्छी अच्छी आफफे यह श्यूद टारे बिखने कर सकते हैं टो आपको बनाना या कुछ और चीज़े बनानी तो प्री में ग्राफिक्स यहां से बना सकते हैं तो चले एग्सामबल के लिए मैं यह यह पनो कर दिकाता हूँ मैं इलिप्स अग पर क्लिक और हॉँ यह अंडर करना है राएं पर अंड को मुझे सर्कल में मि अन्वान कर 171 5 3 जो टोने में विल रहे हैं यहां पर नीचे बीवड़ और मिल रहे हैं चाहता है worshler चाहता हुए है को सब्सक्रा अपर राइज सबस्क्राइब कर देना है यह लिंक option को पहले आंचेक करना है ध्यान से देखिए मैं कौन से option को अंचेक कर रहा हूं यहां पर आप देखोगे यह link options आ रहा है यह लिंक कर दिया क्यूंकि width और height में same रखना चाहता हूं अगर वह यहां पर link है तो अगर मैं width में change करूंगा अगर मैं width में देखिए 372 और height में 232 तो अगर मैं width में 400 करूंगा तो उसके respect में height भी बढ़ेगी तो यह unlink में कर देता हूं यह 400 में रखना चाहता हूं और यह भी 400 में रखना चाहता हूं तो यह देखिए unlink होने के बाद यह दोनों भी size आप customize कर सकते यह link हटाने के बाद तो यहां पर आप देख सकते हैं circle यहां पर draw हो चुका है ellipse to circle आपने इसे draw कर लिया अब इसे मैं center में रखना चाहता हूं इसको opacity कम जादा करना चाहता हूं तो यहां पर आप सारी चीज़े कर सकते हैं इसे एक बार जरा चेक करके देखिए यह कापी interesting है जो कि आपको अब बढ़ते हैं तीसरी website की तरफ अब जो लोग graphic lover होते हैंने graphic में काम करना पसंद करते उनके लिए website बता ही लेकिन जो लोग photoshop में काम करना चाहते हैं उनके पास photoshop नहीं है तो online photoshop का एक website मिल रहा है जिसका नाम है photopee photopee.com दिखाए देरे आपको photopee.com इस website का आप इस इसमें क्या है आपको मैं आपको बता हो कि इसमें photoshop का एक clone version आ रहा है photoshop के लग बग बहुत सारे तूल से आपे मिलते हैं और यहां पर वैसे image कर सकते लग बग वैसे image कर सकते जैसे आप पोड़ोशॉप में करते हैं जैसे आप यहां पर न्यू प्रोजेक में क्लिक बिलता है photoshop की तरह तो यह एक online photoshop ही है photopee.com और इस website की खासियत एक और है कि इसका जो photopee application है वह आपको more में जाकर install photopee करके option मिल जाता है जहां से आप इसको install भी कर सकते हैं आपके desktop की उपर यह देखिये install का टैब आ रहा है मैं इसे install करता हूँ और जैसे मैं इसे install करू इसके लिए आपको web browser की ज़रुवत नहीं लेकिन internet की ज़रुवत है बिना internet का यह photopee application चलेगा नहीं सारे options से internet से आपे loaded होते हैं क्या भी दिखाए दे रहा है आपको install होने के लिए बस single click से install हो गया इतना time इसने लिया नहीं है तो यह जो application से आप इसे यूज कर सकते है ब online Photoshop का यह tool बहुत usable रहेगा आपके लिए लेकिन internet रहना चाहिए इस application के लिए याद रखिएगा दोस्तों अब बढ़ते next website की तरह अब इस website में आपको बताओ कि अगर आपको PDF एडिट करना है तो आपको विजिट करना है सेजदा.com जैसे की इंट्रो पाट में मैंने आपक रहा है था कि existing content को आप एडिट कर सकते है इस website की मदद से और यह बिल्कुल फ्री है सेजदा.com दिखाय दे रहा है एडिट PDF डॉक्यमेंट इस फ्री यहाँ पे आपको क्लिक करना है सिम्पल स्टेप से यहाँ पे क्लिक करो अप्लोड PDF यहाँ पे आपको option आ रहा है मैं इस अपने चैनल पे वीडियो बनाया है जो कि आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगी कि अगर आपको सुपरफास बनाया है तो यह वीडियो जरूर देखो पाच लाग लोगों ने देखा है एक मैने में यह कापी हिट वीडियो गया है दोस्तों तो इन की शॉटकट की ज़ आपको अपना खुद का इमेज करना चाहता है और मैं इसमें इमेज करना चाहता हूं तो मैं इमेजस में जाओंगा यहां पर दिखाए देरा है रेडिमेट एक इमेज दिया है उसने या आप कुछ अपना खुद का इमेज करना चाहते है तो न्यू इमेज में जाई है यहां पर मैं इसे यहां से डिलीट कर दूँगा या एड किया तो यहां पर आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं, right? और आपको और इसे डिलीट कर सकते हैं और इसे बार को सकते हैं, और अपर इसे दिलीट बटन भी आ रहा है, तो ऐसी ढेर शारी चीज़े हैं इसे जरूर चेक कीजिये जैसे अनोट में जाकर highlight करना है कोई point को तो आप इसे highlight भी कर सकते हैं और सब कुछ होने के बाद इस पीडिया आप को आप export कर सकते हैं Save करने के लिए आपको नीचे apply changes करके option दिखाए दे रहा है right आपको apply changes पर क्लिक करना होगा सबसे पहले यह task is in processing तो process हो जाएगा और download बटन पर आप इसे क्लिक करोगे तो यह PDF आपका यह पर download होगा आप देख पाएंगे कि यह 50 की जगए 15 हो गया यह आप यह highlight हो गया और image तो signature मैंने डिलेट कर लिया वो मुझे नीचे था बट मैंने example के लिए आपको बता है तो यह काफी useful website है क कैसे काम करने मैंने आपको बता है सेजदर.com जरूर आप इसे चेक कीजिए कि आप PDF के साथ क्या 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 कर सकते हैं इस website की मतसे और भी बिलकुल प्री में प्री है भाई प्री प्री की चीजे चोड़नी नहीं चाहिए आप बढ़ते हैं next website की तरफ तो आप इस website में मैं जिसमें background है दिखाए दे रहा है with background वाला यह photo मैं लेता हूं जैसे कि Amita बच्चन की तरह मुने ऐसा कर दिया है तो फिलाल आप देख सकते हैं यह photo यह पे upload हो रहा है और magic हो रहा है और यह magic आपके सामने ready है दोस्तों तो यहाँ पे background हो गया है गायब और आप इसे download कर सकते है अहाँ low resolution वाला यहाँ पे download होगा जो भी download होगा अगर आपको high quality कि इसका download करना है मतलब इसकी जो actual size वह डाउनलोड करना है तो download HD पे आप क्लिक करोगे तो उसका आपको subscription plan लेना पड़ेगा लेकिन आपको यहाँ पे premium मिल रहा है यह download करने के लिए जिसमें background तो रिम हो आप इस वेपसेट के बारे में आपको बताओ कि अगर प्री में फोटो और वीडियो डाउनलोड करना चाहते तो आपको विजिट करना चीए pixels.com जो कि आपको यहाँ पे दिखाए दिखाए मैंने और आपको सर्च करना है कि आपको किस तरह की पिचर चीम तो मुझे आपको दिखाए देरा है यहाँ थिंकिंग लोग सोच रहे क्या बात है और वीडियो ची है तो यह पे वीडियो को डाउनलोड करना है यह प्री में डाउनलोड बटन पे यह प्री में डाउनलोड हो जाते जरू ट्राइक इजिए pixels.com दोस्तों जो कि आप प्री में वीडि जिलिन के लिए अगर आपको कोई presentation देना है उसमें आपको बताना है तो आप इन वीडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं आप देढ़ें नेक्स्ट टेर नांप्रोजेक्ट के नांप्रोजेक्ट नाम से आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा रहा होगा लेकिन इस प्रोजेकों में यह है एक ऐसी वेबसाइट जहां पर प्रिमे आइकॉंस मिलते है प्री में फोटो इमीलते है दिखाई दे रहा है अप कुई भी इक आइकॉंस यहां पर एड़ करना चाहते है जैसे आप मेल एक प्र्पेशनल इमेल लिख रहे हो और वहां पर पर आपको कुछ आइकॉंस च या फिर Microsoft Word में यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रोफेशनल नोट्स वगरा बनाना है तो मैं बस आइडिया दे रहा हो कि यहां से आप फ्री में आइकॉन्स ले सकते हैं फ्री में फोटोस भी ले सकते हैं अगर यहां पर फोटोस में क्लिक करोगे और कंपीटर नाउनप्रोजेक्ट.com में कुछ पेड़ चीजे भी है यानि कि आइकॉन के कलर पूल आइकॉन्स अगर आपको डाउनलोड करने जैसे मैं इस आइकॉन को सर्च करता हूं मैं आपको बता जेता हूं ने तॉ अब बोलगी यह आपने बताया नी सर अगर आप यह वाला कंप यह तो अग लिंए ने कि अले आए यह तो अगली website है उत्रोड डोट कम यहनी की ड्रों कि ट्रइग करना आजकर सब जगह पे Automatic चीजे हो रही दोस्तों सारी चीजे Automatic आ रही है- आई- टेक्नलोजी युजह हो रहा है तो वेस ही ड्राइग में भी AI टेक्नलोजी यूजह रहा है यानि कि आप जो भी ड्रॉप कर होगी Automatic होते जाएगा यहां पर आपको दिखा दे रहा है एक auto draw pencil, magic pencil, basically magic pencil शाकला का boom boom की तरह है, आपको पता है ना, शाकला का boom boom नाम की एक serial हुआ करती थी, जिसमें वो लड़का अगर paper के उपर कुछ भी draw करता है, मतलब वो अगर paper के उपर के लिए निकालता है, तो वो के लिए paper से बहार आते थ अब ही वो बताएगा कि इस shapes related उसके पास कौन-कौन से object है, अगर आप यहां पर देखोगे तो यहां पर आपको पता चलेगा, इस shapes related उसके पास इतनी सारे object है, इनमें से आप कोई भी object सेलेक कर सकते है, अगर आपको वो चाहिए तो, इस shape को मैं तोड़ा सा और चेंज कर जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, यह mouse नीचे यहां पर ड्रॉख हो के आ रहा है, क्या बात है, कमाल है, यह mouse के साथ में क्या करना चाहता है, इसके अंदर color इसका border color चेंज करना चाहता हो, यह पर देखिए, इसका border color मैं यहां से change कर दिया, यह पर options मिल जाते है, आपको, स इस तरह से आप automatically यहां पर object को ड्रॉख कर सकते हैं, बस आप एक ड्रॉख कीजिए, आपने एक rectangle भी ड्रॉख कर लिया, तो भी बहुत सरे options आपको उपर मिल जाते हैं, कि रेक्टैंगल से लेटर हमारे पास क्या है, इस rectangle के अंदर दूसरा rectangle ड्रॉख किया, तो और options बता र इला कि यह शकला का boom boom serial की तरह बहर नहीं आएगा, अगर आपकी drawing weak है मेरी तरह, मेरी drawing बहुत वीक थी, जब भी मुझे drawing के exam देनी पड़ती थी, तो मैं पहाड हमेशा draw करता था, एक scenery draw करता था, और पहाड का shape कोई भी हो सकता है, भाही पहाड को कोई गलत नहीं बोल सकता इसलिए मैं पहाड draw करता था, चलिए खेर, मैंने मेरे बारे में बताया, आप अपने drawing experience के बारे में comment में बताना, कि बच्पन में आप drawing का exam कैसे दिया करते थे, कौन सी drawing draw करते थे, ज़रूर बताएगा, मैं आपकी comment पढ़ने में interested हो दोस्तो, तो comment ज़रूर कीजिएगा, आप बढ़ते हैं next website की तरफ, तो हमारी अगली website है learnmoreindia.in, यह website हमारी है, जहाँ पर आपको free में बहुत सारी चीज़े मिलती है, और free में online test आपको attain करने मिलेगा, अगर आप computer से related कोई exam दे रहे हो, तो उसकी practice आप यहाँ पे कर सकते है, computer online test, tally online test, MS word, ऐसी धेर सारी चीज़े मिलेगा, जहाँ पे धेर सारी shortcut keys भी आपको free मिलेगा, और PDF डाउनलोड के लिए भी मिलने वाला है, और बहुत सारे अलग अलग notes यहाँ पे आपको मिलने वाले, जैसे MS Office के notes मिलेंगे, और Other Topic के भी यहाँ पे notes मिलेंगे, तो एक बार learnmore India website को ज़रूर वीज़े कीजिए, जहाँ पे आपको धेर सारी blog पढ़ने मिलेगे, और यह सारी website जो भी मैं बता रहा हूँ, यह website की link भी इसी blog पे आपको मिलेगे, description मैं ने link दे दी यह वीडियो में, तो इस website की सारी जानकारे मैंने यहाँ पे भी इस blog में दी है, आप चेक कर सकते है, इस website को ज़ screenshot.guru, जो कि मैंने यहाँ पे विजिट किया, यह website किसी भी website का screenshot लेने के लिए आपको help करती है, जैसे मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं learnmorepro.com इस website का screenshot लेना चाहता हूँ, यह website आपको दिखाए दे रहे, learnmorepro.com, मैं यहाँ पे आऊँगा screenshot.guru पे और यहाँ पे इस website का URL मैं यह पे पेस्ट करूँगा, यहाँ पे दिखाए दे रहा है learnmorepro.com, यह URL मैंने डाला है, I am not robot, पे मैं क्लिक करूँगा, screen capture करूँगा, basically क्या होता है, कि screenshot मतलब आपको बस लगता है कि screen की उपर जितनी चीज़े आ रहे उतनी नहीं, यह screenshot लंबा चोड़ा देता है, मतलब जितन एक page का यहाँ पे screenshot ले रहा है, नीचे तक यहाँ पे आपको scroll down करके मैं आपको दिखाता हूँ, उस पूरा पूरा screenshot यहाँ पे आ रहा है, तो कैसे लगा दोस्तों यह वीडियो, definitely आपको पसंद आया होगा, यह लंबा ज़रूर है, लेकिन एक information देने वाला वीडियो था औ यहाँ पे short tips आती है, तो अगर आप interested हो, कुछ और सीखने के लिए तो description में जाहिए, चैनल के link मिलेगी और उन्हें भी subscribe कीजिए, और उनके भी वीडियो देखके smart बनिये, मैं मिलूँगा कुछ और interesting वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना खयाल रखिए, next Monday, शाम क पाच बजे हम मिलते हैं, subscribe किया हो तो जरूर मिलेंगे, subscribe कर लेना, बाई बाई